नमस्कार साथियों, Parishkar World में मैं ज्योति शर्मा आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज हम लोग REET लेवल 1 में मैथमेटिक्स के 30 प्रश्न जो आते हैं उन प्रश्नों की चर्चा करेंगे। तो आइए हम शुरू करते हैं एक एक प्रश्न के साथ में। पहला प्रश्न है हमारे पास में त्रिभुज से दी गई आकृति त्रिभुज एबीसी में AB greater than BC तथा बीसी ग्रेटर देन एसी है। एबी भुजा बड़ी है बीसी से और बीसी भुजा बड़ी है एसी से, तो निम्नलिखित स्थितियों में से कौन सी स्थिति सही है? हमसे पूछा है कि भुजा, एक भुजा बड़ी है दूसरी भुजा से और दूसरी भुजा बड़ी है तीसरी भुजा से, और हमसे स्थिति पूछी है कोणों के बारे में। तो देखिए दोस्तों, हमें पता है कि बड़ी भुजा के सामने जो कोण होता है वो बड़ा होता है। बड़ी भुजा के जो सामने वाला कोण होता है वो कैसा होता है? बड़ा होता है। हमारे पास में प्रश्न में दिया हुआ है कि ए बी भुजा बड़ी है बीसी भुजा से और जो बीसी भुजा है वो बड़ी है कौन सी भुजा से? एसी भुजा से। ठीक है, अब इसके बाद में ए बी भुजा के सामने वाला कोण कौन सा होगा? सबसे बड़ा कोण होगा। तो ए बी भुजा के सामने वाला कोण कौन सा है हमारे पास में? कोण सी। ठीक है, तो कोण सी सबसे बड़ा कोण है। फिर इसके बाद में ए बी भुजा बड़ी है बीसी भुजा से और बीसी भुजा बड़ी है एसी भुजा से। बीसी भुजा के सामने बनने वाला कोण कौन सा कोण है? कोण ए। ठीक है, तो ये आ गया कोण ए। इसके बाद में एसी भुजा के सामने बनने वाला कोण कौन सा है हमारे पास में? कोण बी। तो यानी कि यहाँ पे आ गया हमारे पास में कोण बी। तो इस तरह से हम देखें, जब ए बी भुजा बड़ी है बीसी भुजा से और बीसी भुजा बड़ी है एसी भुजा से, तो कोण सी बड़ा होगा कोण ए से और कोण ए बड़ा होगा कोण बी से। अब हम ऑप्शन चेक करते हैं कि हमारे पास ऑप्शंस में क्या क्या है। तो देखिए हमारे पास ऑप्शन में है, पहला ऑप्शन है हमारे पास कोण सी बड़ा है कोण ए से, कोण सी बड़ा है कोण ए से। ठीक है, कोण बी बड़ा है कोण ए से, जबकि हमारे पास में क्या कंक्लूजन निकला था कि कोण बी छोटा है कोण ए से, यानी कि ये ऑप्शन हमारा कैसा हो गया? गलत हो गया। अब इसके बाद में सेकंड ऑप्शन चेक करते हैं। सेकंड ऑप्शन में क्या है हमारे पास? कोण ए बड़ा है कोण बी से, कोण ए बड़ा है कोण बी से। फिर इसमें कह दिया कि कोण बी बड़ा है कोण ए से, जो कि गलत है, यानी कि सेकंड ऑप्शन में क्या हो गया हमारे पास में? गलत हो गया। अब इसके बाद में थर्ड ऑप्शन पे देखते हैं हम। थर्ड ऑप्शन पे हमारे पास में है कोण ए बड़ा है कोण सी से, जबकि कोण सी बड़ा है किससे? कोण ए से। तो यानी कि ये वाला ऑप्शन भी क्या हो गया हमारा? गलत हो गया। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? इनमें से कोई नहीं, क्योंकि कोण सी बड़ा होगा कोण ए से और कोण ए बड़ा होगा कोण बी से। ठीक है, तो अब देखिए ए बी भुजा बड़ी होगी बीसी भुजा से और बीसी भुजा बड़ी होगी एसी भुजा से। इसी प्रकार कोण सी बड़ा होगा कोण ए से और कोण ए बड़ा होगा कोण बी से। ऐसा क्यों होगा? क्योंकि बड़ी भुजा के सामने का कोण कैसा होता है? बड़ा होता है। बड़ी भुजा के सामने का कोण कैसा होता है? बड़ा होता है। इसलिए इसका राइट आंसर क्या आ गया? इनमें से कोई नहीं। ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट प्रश्न की तरफ देख चलते हैं।
नेक्स्ट प्रश्न है हमारे पास में, दो सरल रेखाएं दे रखी है हमारे को ए बी और सी डी। दो सरल रेखाएं हैं ए बी और सी डी जो कि परस्पर बिंदु ओ पर काटती है। किस बिंदु पर काट रही है? ओ पर काट रही है। यदि एंगल ए ओ सी, हमारे को एक एंगल दे दिया, एंगल ए ओ सी वो कितना दे दिया? 80 डिग्री दे दिया है। तो हमसे पूछा है कि एंगल बी ओ सी का मान क्या होगा। तो देखिए दोस्तों, एक सरल रेखा पर जो कोण बनेगा वो कोण सरल ऋजु कोण जो हमारा बनता है वो कितना बनता है? 180 डिग्री का कोण बनता है। जब इस रेखा से प्रतिच्छेदन होता है तो ये वाला अगर एंगल हमारे पास में 80 डिग्री है, ये एंगल हमारे पास 80 डिग्री दे रखा है, ये कोण हमारे पास 80 डिग्री दे रखा है, तो ये बचा हुआ कितना होगा? क्योंकि इसका योग और इसका योग होगा तो कितने के बराबर हमारे पास में 180 डिग्री के बराबर होगा। तो देखिए एंगल ए ओ सी और एंगल ए ओ सी और एंगल हमारे पास में कौन सा बन रहा है? एंगल बी ओ सी, इसका जो योग होगा वो कितना होगा हमारे पास में? 180 डिग्री होगा। ठीक है, अब एंगल ए ओ सी का मान हमें पता है कितना है, 80 डिग्री प्लस एंगल बी ओ सी का मान हमारे को निकालना ही है, तो एंगल बी ओ सी बराबर कितना हो गया? 180 डिग्री। तो यहां से एंगल बी ओ सी का जो मान है वो हमारे पास कितना निकला? 180 माइनस 80, कितने डिग्री आ जाएगा दोस्तों? ये आ जाएगा हमारे पास में 100 डिग्री। ठीक है, तो इस तरीके से हम इसको हल कर लेते हैं। आगे देखिए, वही angle A O C plus angle B O C बराबर 180 डिग्री, क्योंकि एक सरल रेखा पे जो कोण बनेगा वो कितने डिग्री का बनता है? 180 डिग्री का बनेगा। ठीक है, ये रख दिया हमने, मान रखा, मान रखने पे जब इसको हल किया तो हमारे पास में एंगल बी ओ सी की वैल्यू निकल के आ जाती है 100 डिग्री। ठीक है, तो इसका सही आंसर हो गया 100 डिग्री। अगला प्रश्न है हमारे पास में, किसी आयताकार भवन की चौड़ाई, हमारे को एक आयताकार भवन दे रखा है, उसकी चौड़ाई है, चौड़ाई उसकी लंबाई से तीन चौथाई है। किसी आयताकार भवन की चौड़ाई उसकी लंबाई से तीन चौथाई है। यदि फर्श का क्षेत्रफल 768 मीटर स्क्वायर दे रखा है, एक फर्श जो दे रखी है उस आयताकार भवन की जो फर्श होगी वो भी कैसी होगी? आयताकार होगी। ठीक है, तो उसका जो क्षेत्रफल हमारे को दे दिया वो कितना दे रखा है? 768 मीटर स्क्वायर। तब भवन की लंबाई व चौड़ाई का अंतर पूछा है हमसे। हमें प्रश्न में पहले भवन की लंबाई भी निकालनी होगी और चौड़ाई भी निकालनी होगी। वो निकालेंगे किससे? हम निकालेंगे जो हमारे पास में उसका क्षेत्रफल दे रखा है उस क्षेत्रफल के सूत्र से, क्योंकि हमारे को केवल एक ही चीज गिवन है। ठीक है, तो देखिए हमारे पास प्रश्न में सबसे पहले है कि आ, मान लिया जो आयताकार भवन है उसकी लंबाई हमारे पास में कितनी है, एल मान ली हमने। ठीक है, और इसकी जो चौड़ाई है वो चौड़ाई हमने मान ली है, चौड़ाई बी है, और ये बी जो है किसके बराबर होगी? उसकी लंबाई से तीन चौथाई है। लंबाई की कितनी हो गई वो? तीन चौथाई है, तो यानी कि एल इसकी कितनी हो जाएगी? तीन चौथाई है। ठीक है, अब फर्श का क्षेत्रफल, आयत का क्षेत्रफल, क्योंकि आयताकार भवन है तो उसका फर्श कैसा होगा? आयताकार होगा, और उसका जो क्षेत्रफल होगा वो कैसा निकलेगा हमारे पास में? आयत का क्षेत्रफल होता है लंबाई इंटू चौड़ाई।
आयत का जो क्षेत्रफल होता है वो कितना होता है, लंबाई इंटू चौड़ाई, और वो क्षेत्रफल हमारे को दिया हुआ है कितना, सात सौ अड़सठ मीटर स्क्वायर, यानी कि जो क्षेत्रफल है इसके बराबर है अपना सात सौ अड़सठ के बराबर है। अब हमसे प्रश्न में पूछा है लंबाई व चौड़ाई का अंतर, तो देखिए हमारे को जो दिया हुआ है वो पहले हम उसको लिखेंगे। हमारे पास में लंबाई कितनी है एल इंटू चौड़ाई हमारे पास में कितनी है L into three by four equal to क्या हो गया सात सौ अड़सठ। अब जब मैं इसको हल करूंगी तो ये तो क्या हो जाएगा एल स्क्वायर इक्वल टू सात सौ अड़सठ इंटू चार डिवाइड थ्री, क्रॉस मल्टीप्लाई करके इसको सॉल्व किया, इधर ले आई। अब देखो इसके बाद में जब हम इसको डिवाइड करते हैं तो ये हमारे पास में आता है दो सौ छप्पन, ठीक है। तो यानी कि जो एल स्क्वायर की वैल्यू है वो मेरे पास में कितनी आ गई, दो सौ छप्पन इंटू चार। जब मैं एल की वैल्यू निकालूंगी तो मेरे पास में आ जाएगा ये 256 अंडर रूट में इंटू चार का अंडर रूट में। अब ये देखिए दो सौ छप्पन किसका वर्ग होता है, सोलह का, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा सोलह, और चार किसका वर्ग होता है दो का, तो ये कितना हो जाएगा दो, यानी कि एल की जो वैल्यू है वो मेरे पास में कितनी आ गई है बत्तीस मीटर, ठीक है। जब एल बत्तीस मीटर निकला है तो चौड़ाई कितनी निकल जाएगी, बी बराबर हमारे पास में क्या है लंबाई का तीन चौथाई, और लंबाई कितनी निकल के आई है हमारे पास में, लंबाई निकल के आई है बत्तीस, तो यानी कि इसकी जो चौड़ाई है वो चौड़ाई निकल हो जाएगी हमारे पास में चार आठ बत्तीस आठ, ये हो गया हमारे पास में चौबीस मीटर, ये कितना हो गया हमारे पास चौबीस मीटर, ठीक है। तो अब हमसे पूछा क्या है, लंबाई व चौड़ाई का अंतर। लंबाई तो है हमारे पास में बत्तीस मीटर और चौड़ाई है हमारे पास में चौबीस मीटर, इनका अंतर यानी कि इनके बीच में कितने का अंतर है, तो जब मैं अंतर निकालूंगी तो वो क्या होगा मेरे पास में बत्तीस माइनस चौबीस बराबर कितना हो गया आठ मीटर, यानी कि इसका जो राइट आंसर है वो हमारे पास में क्या है आठ मीटर, ठीक है। तो देखिए जब हमारे पास में आयत की लंबाई दे रखी है हमारे को एल, चौड़ाई हो जाएगी इसकी कितनी तीन चौथाई, वो कितना हो गया हमारे पास में तीन चौथाई इंटू एल, ठीक है। क्षेत्रफल हमारे को दे रखा है कितना सात सौ अड़सठ मीटर स्क्वायर, तो फॉर्मूले में जब हम आयत के क्षेत्रफल के फॉर्मूले में जब हम लिखेंगे इसको लंबाई इंटू चौड़ाई, तो वहां से एल स्क्वायर की वैल्यू निकल जाएगी। एल स्क्वायर की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारे पास में दो सौ छप्पन इंटू चार, ठीक है। एल की वैल्यू ऐसे निकाल लेंगे हम under root of two fifty six into four, तो एल बराबर क्या आ जाएगा मेरे पास में बत्तीस और बी बराबर मेरे पास में क्या आ जाएगा चौबीस। जब हम इनका डिफरेंस निकालेंगे तो अंतर निकालेंगे वो कितना आ जाएगा मेरे पास में आठ मीटर, ठीक है। तो अब नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं हम लोग, तो इसका सही आंसर होगा हमारे पास में आठ मीटर। अब देखिए अगला प्रश्न है हमारे पास में, अगला प्रश्न हमारे पास में वापस से त्रिभुज में, तो देखिए हमसे क्या पूछा है प्रश्न में, किसी त्रिभुज की दो भुजाओं का अंतर सदैव होगा। किसी त्रिभुज में दो भुजाओं का अंतर सदैव किसके बराबर होता है? ऑप्शन दे रखा है तीसरी भुजा से छोटा, तीसरी भुजा से बड़ा, तीसरी भुजा के बराबर या तीसरी भुजा का दो तिहाई। तो देखिए दोस्तों, जब आपसे पूछा जाए कि दो भुजाओं का जो योग है वो तीसरी भुजा से कैसा होता है, हमेशा ज्यादा होता है। योग हमेशा ज्यादा होता है तीसरी भुजा से, लेकिन अंतर हमेशा क्या होता है, छोटा होता है। यानी कि इसका जो सही आंसर होगा वो क्या होगा, तीसरी भुजाओं के अं, जो अंतर होगा वो तीसरी भुजा से क्या होगा, छोटा होगा। त्रिभुज की दो भुजाओं का अंतर तीसरी भुजा से सदैव कैसा होता है, छोटा होता है। ठीक है दोस्तों, तो देखिए इस, अगला प्रश्न क्या है हमारे पास में, इसका जो सही आंसर होगा वो क्या होगा हमारे पास, ए। अब देखिए अगला प्रश्न है हमारे पास, अगला प्रश्न हमारे पास भिन्न से है। आपसे पूछा गया है कि निम्न में से कौन सी भिन्न सबसे छोटी है। तो देखिए हमारे पास भिन्ने दे रखी है सात बटा छह, सात बटे नौ, चार बटे पांच और पांच बटे सात। तो देखिए इसका सिंपल सा तरीका यह है कि आप इसको डिवाइड जब हम करते हैं, सात में जब छह का डिवाइड करते हैं तो ये आता है एक पॉइंट छह छह छह। जब सात बटे नौ करते हैं तो इसका जब डिवाइड करने पे हमारे पास में आता है जीरो पॉइंट सात सात। इसी तरीके से जब मैं चार बटे पांच करती हूँ तो मेरे पास आता है जीरो पॉइंट आठ, और जब मैं पांच बटे सात करती हूँ तो जीरो पॉइंट सात एक चार। तो देखिए इसमें जो सबसे जो छोटी वैल्यू है वो निकल के हमारे पास में क्या आई है, ये सबसे बड़ी वैल्यू हो गई हमारे पास। ठीक है, फिर इसके बाद में हमारे पास ये वैल्यू बड़ी है, फिर उसके बाद में ये है और ये सबसे छोटी वैल्यू। ठीक है, तो देखिए हमारे पास में जो सबसे छोटी भिन्न होगी वो कौन सी हो जाएगी, पांच बटे सात, यानी कि हमारा जो राइट आंसर है वो क्या होगा, पांच बटे सात। ठीक है, तो अब अगले प्रश्न में चलते हैं। अगला प्रश्न हमारे पास में है एलसीएम और एचसीएफ से। तो देखिए एलसीएम और एचसीएफ में आपसे क्या पूछा है कि दो संख्याएं दे रखी है जिनका अनुपात कितना है, तीन अनुपात चार है। हमारे पास में जो संख्या है, दो संख्याओं का अनुपात कितना दे रखा है, तीन अनुपात चार दे रखा है, और उनका एलसीएम हमारे को क्या दे रखा है, यानी कि लघुत्तम समापवर्त्य जो दे रखा है वो कितना है, साठ है। हमसे पूछा है प्रश्न में कि उनका मैसेप क्या होगा, यानी कि हाईएस्ट कॉमन फैक्टर या एचसीएफ क्या होगा। तो देखिए एचसीएफ की जब हम बात करते हैं तो एचसीएफ क्या होता है कि उनके बीच में जो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है, जैसे कि अगर बात कर लिया जाए कि दो और तीन का जो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर होगा वो मेरे पास में क्या होगा, दो और तीन का जो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है मेरे पास में, इन दोनों के जो ऐसा जो इन कॉमन इनके बीच में जो कॉमन होगा हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, तो देखिए दो और तीन का जो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है वो मेरे पास में क्या निकल के आता है, वन। ठीक है, अगर इसी में जब मैं बात करूं इसके एलसीएम की, एलसीएम की जब मैं बात करूंगी तो इसका एलसीएम मेरे पास कितना निकल के आता है, छह। ठीक है, तो देखिए दोस्तों जब हमारे पास में प्रश्न है, प्रश्न में क्या दिया हुआ है कि अनुपात दिया हुआ है उन संख्याओं का, अनुपात दिया हुआ है तीन अनुपात चार और एलसीएम दिया हुआ है हमारे को साठ, और हमसे पूछा है कि उनका जो मैसेप है वो मैसेप ज्ञात करना है। तो देखिए दोस्तों इस वाले में एक, इस एग्जाम्पल से देखिए कि जो हमारे पास में जो इसका एचसीएफ है एक, और इसके जो मैं जब संख्याएं हैं मेरे पास में दो और संख्या है मेरे पास में तीन, जब मैं इनको गुणा करके लिखती हूँ तो मेरे पास में इनका एलसीएम आता है एच सिक्स। ठीक है, तो इसका कोई फर्क नहीं पड़ता है कि हाँ हमारे पास में एचसीएफ इंटू संख्याओं का जो गुणन है वो क्या किसके बराबर होता है हमारे पास में, हमारे पास में होता है वो एलसीएम के बराबर में। ठीक है, तो देखिए अब जब हमारे पास में मान लिया कि हमारा जो एचसीएफ है वो क्या हो गया, वो हो गया हमारे पास में x मान लिया हमने, ठीक है। अब हमारे पास में दिया हुआ है जो संख्याएं किस अनुपात में दी हुई है हमारे को तीन अनुपात चार में, तो हमारे पास संख्याएं क्या हो जाएंगी तीन एक्स और चार एक्स। तो देखिए और एलसीएम हमारे को दिया हुआ है कितना साठ, यानी कि देखिए इस वाले प्रश्न से देखिए तुलना करिए इससे, तो देखेंगे हम x HCF आ गया हमारे पास में, संख्या किस अनुपात में तीन और चार के अनुपात में, ठीक है। ये किसके बराबर होगा हमारे पास में साठ के बराबर होगा, ठीक है। तो यहाँ से जो x की वैल्यू निकल के आएगी मेरे पास में, x की वैल्यू क्या निकल के आएगी यहाँ से चार तिया बारह, साठ बटे बारह, ठीक है। जब इसको मैं भाग देती हूँ इसमें तो कितना आ जाएगा मेरे पास में बारह पंजे साठ, ये आ गया मेरे पास में x बराबर कितना निकल के आ गया पांच। तो जो हमारे HCF जो हमसे पूछा गया था, महत्तम समापवर्त्य जो पूछा गया था, उसका मान निकल के कितना आता है मेरे पास में पांच, ठीक है। साथ में अगर इस प्रश्न में यह भी पूछा जाता कि बताओ वो संख्याएं कौन सी है जिनका एलसीएम साठ है और जिन उन संख्याओं का अनुपात तीन अनुपात चार है, तो देखिए इनकी जो संख्या है वो संख्या क्या होगी, जब हमारे पास में x मालूम चल गया, जब HCF हमें मालूम चल गया, तो हमारी संख्याएं क्या क्या है हमारे पास में थ्री एक्स और चार एक्स, ठीक है। तो ये हमारे पास में जो संख्याएं हो जाएंगी वो संख्याएं क्या हो जाएंगी थ्री इंटू पांच कितना हो जाएगा पंद्रह और चार इंटू पांच कितना हो जाएगा बीस, ठीक है। तो ये हमारी संख्याएं हो जाएंगी, ये हमारा HCF हो जाएगा, ठीक है, और ये हमारा एलसीएम हमारे को दिया हुआ है ही, ठीक है। तो देखिए मान लिया हमने कि HCF हमारे पास में x है और संख्याओं का जो अनुपात है हमारे पास वो कितना दे रखा है तीन अनुपात चार दे रखा है, और संख्या हमारे पास क्या हो जाएंगी थ्री एक्स इंटू चार एक्स, तब एलसीएम बराबर क्या हो जाएगा HCF इंटू संख्याओं का जो अनुपात है वो वो बराबर होगा साठ के, ठीक है। जब हम इसको हल करते हैं तो हमारे पास में x बराबर कितना निकल के आ जाता है पांच, ठीक है। और पांच का जब मान हम इसमें रखेंगे तो हमारे पास में संख्या निकल के आ जाएगी पांच इंटू तीन बराबर पंद्रह और पांच इंटू चार बराबर बीस, ठीक है। तो अब देखिए हमारे पास में जो इसका सही आंसर है x बराबर वो क्या आ जाएगा हमारे पास में पांच, महत्तम समापवर्त्य कितना आ जाएगा इसका पांच। अब चलिए नेक्स्ट प्रश्न में चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है हमारे पास में, वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात करो जिसका पांच छह आठ व नौ से भाग देने पर शेषफल तीन बचता है। वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात करो जिसका पांच छह आठ व नौ से भाग देने पर शेषफल क्या बचता है तीन बचता है। तो देखिए दोस्तों ये प्रश्न हमारा दरअसल एलसीएम से ही है कि जब कोई संख्या पांच छह और आठ और नौ से पूरी तरह से विभाजित हो रही है तो इसका मतलब क्या होगी, वो संख्या क्या होगी, इनका एलसीएम होगी। वो संख्या कैसी संख्या होगी, एलसीएम होगी। तो देखिए पहले मैं इनका एलसीएम जब निकालती हूँ पांच छह और आठ और नौ का, जब इस तरीके से हम पांच छह आठ और नौ का एलसीएम जब हम निकालेंगे, आप सभी को ये तरीका तो पता ही होगा, फिर भी एक बार देख लेते हैं कि जब हम एलसीएम निकालते हैं जो सबसे छोटी नंबर से शुरू करते हैं, ठीक है, ये पांच, टू टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट, नाइन, अगेन टू से डिवाइड होता है पांच, थ्री, टू टू जा फोर और नाइन, वापस से टू से डिवाइड किया फाइव, थ्री, वन और नाइन, आगे जब इसको किया थ्री फाइव, थ्री वन जा थ्री वन और थ्री थ्री जा नाइन, वापस से जब हम करेंगे तो थ्री फाइव वन वन और वन और लास्ट हो जाएगा हमारा पांच। तो देखिए जो इसका एलसीएम निकलेगा वो एलसीएम क्या आएगा हमारे पास में two into two into two into three into three into five. जब मैं इसको मल्टीप्लाई करती हूँ तो मेरा एलसीएम निकल के आता है टू टू जा फोर, फोर टू जा एट और ये एट थ्री जा ट्वेंटी फोर और ये आ गया अपने पास में twenty four into five one twenty और वन ट्वेंटी को जब मैं थ्री से मल्टीप्लाई करती हूँ तो कितना आ जाएगा थ्री सिक्सटी। ये कितना हो गया हमारे पास में, इसका एलसीएम कितना आ गया तीन सौ साठ। यानी कि देखो हमसे पूछा है कि छोटी से छोटी संख्या ज्ञात करो जिसका पांच छह आठ व नौ से भाग देने पर शेषफल तीन बचता है। तो सबसे पहली बात तो हमें जब इस तरीके का प्रश्न पूछा जाए तो वो संख्या इन चारों से पहले विभाजित होगी, उसके बाद में कंप्लीटली डिवाइड होने के बाद में वो बचता कितना है लास्ट में तीन, तो वो तीन हमें उसमें क्या कर देना है ऐड, मतलब तीन सौ साठ तक तो भाग पूरा जाएगा इन सभी संख्याओं का, तीन सौ साठ में भाग तो पूरा जाएगा। फिर हमारे पास में प्रश्न में क्या कहा है कि तीन शेषफल बच रहा है, तो यानी कि तीन शेषफल बच रहा है तो वो इस किसमें ऐड हो जाएंगे, वो तीन इस तीन सौ साठ में ऐड हो जाएंगे। तो यानी कि जो वो संख्या होगी वो हमारी वो संख्या क्या हो जाएगी तीन सौ साठ प्लस तीन कितना हो गया तीन सौ तिरसठ। यानी कि वो संख्या, वो छोटी से छोटी संख्या, वो कौन सी संख्या है, वो संख्या है हमारे पास में तीन सौ तिरसठ, जिसमें जब मैं पांच का भाग देती हूँ या छह का भाग देती हूँ या आठ का भाग देती हूँ या नौ का भाग देती हूँ तो अब भाग तो तीन सौ साठ तक तो कंप्लीटली चला जाएगा, क्योंकि ये इसका क्या है एलसीएम है, और साथ में इस पे हमेशा क्या बचेगा शेषफल तीन बचेगा। यानी कि हमसे प्रश्न में ये कहा था कि शेषफल तीन बचना चाहिए और वो छोटी से छोटी संख्या ज्ञात करनी है हमारे को जिसमें इनका भाग देने पर शेषफल क्या बचता हो तीन बचता हो। तो वो संख्या हमारे पास में संख्या कौन सी आ गई है तीन सौ तिरसठ। ठीक है, तो जब भी इस तरीके का प्रश्न पूछा जाएगा आपको सबसे पहले क्या निकालना है, उसका एलसीएम निकालना है। ये एलसीएम का प्रश्न है। ठीक है, तो एलसीएम इसका क्या आ गया तीन सौ साठ आ गया। तो वो छोटी से छोटी संख्या क्या हो जाएगी तीन सौ साठ प्लस तीन, तीन सौ तिरसठ, जिसका भाग देने पर हमारे पास में क्या होगा हमेशा शेषफल तीन बचता है। तो इसका जो राइट आंसर है वो हमारे पास में क्या है तीन सौ तिरसठ। अब चलिए नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है हमारे पास में औसत से। तो देखिए औसत का जो प्रश्न है, औसत के प्रश्न में हमारे पास में एक कक्षा में बयालीस लड़कों का औसत स्कोर कितना दे रखा है एक सौ सैंतीस दे रखा है। हमारे को जो स्कोर दे रखा है वो कितना दे रखा है बयालीस लड़कों का औसत स्कोर है एक सौ सैंतीस। ठीक है, तथा अट्ठानवे लड़कियों का औसत स्कोर कितना है हमारे पास एक सौ चौबीस। साथ में लड़कियां दे रखी है, लड़कियों का स्कोर कितना है अट्ठानवे लड़कियों का स्कोर कितना है एक सौ चौबीस, ये एक सौ चौबीस। और क्लास का मिलाकर औसत ज्ञात करो, यानी कि अब पहले लड़कों का औसत निकाला था और फिर लड़कियों का औसत निकाला, लेकिन अब हमें क्या करना है लड़के और लड़कियों दोनों का मिलाकर के जो स्कोर है उसका औसत निकालना है। तो देखिए औसत निकालने के लिए हमारे पास में फॉर्मूला हमें पता ही है कि जब हम औसत निकालते हैं तो औसत के लिए हमारे पास में क्या होंगे, टोटल नंबर होगा, कुल नंबर कितने हैं और वो नंबर जो है हमारे पास में वो कितने स्टूडेंट्स ने गेन किए हैं या कितने स्टूडेंट्स को वो नंबर आए, तो हमारे पास में टोटल स्टूडेंट कितने हैं वो। तो देखिए टोटल नंबर बयालीस लड़कों का जो औसत स्कोर कितना है एक सौ सैंतीस, यानी कि बयालीस लड़कों ने जब स्कोर किया तो यानी कि उनका औसत कितना है हमारे पास में एक सौ सैंतीस, ठीक है। और उन, उनके टोटल नंबर जब हमारे को मालूम करने हैं तो टोटल नंबर कितने हो जाएंगे उनके, और टोटल कितने स्टूडेंट थे वो बयालीस। तो बयालीस लड़कों के जो एवरेज जो स्कोर था वो तो था एक सौ सैंतीस। अब जब हम बात करेंगे उनका जो नॉर्मल जो नंबर थे वो कितने थे, वो सामान्य जो नंबर थे वो कितने थे, तो वो टोटल नंबर जो हमारे पास में आ जाएगा वो नंबर कितना आएगा एक सौ सैंतीस इंटू बयालीस। इसी तरीके से लड़कियों के जब हम नंबर निकालेंगे तो वो लड़कियों के जो नंबर होंगे वो कितने होंगे हमारे पास में अट्ठानवे। लड़कियां कितनी थी हमारे पास में अट्ठानवे लड़कियां हैं, और उनका जो स्कोर था वो कितना था औसत स्कोर एक सौ चौबीस, तो ये कितना हो गया ये। तो अब हम जब बात कर रहे हैं, हमसे पूछा जा रहा है क्लास के टोटल, क्लास के टोटल लड़कों का बच्चों का पूछा जा रहा है, तो बच्चे टोटल कितने होंगे लड़के और लड़कियां मिला करके। तो जब हम टोटल की बात करेंगे तो टोटल नंबर कितने हो जाएंगे हमारे पास में, तो लड़कों के द्वारा स्कोर और लड़कियों के द्वारा स्कोर, ये टोटल नंबर है, तो टोटल नंबर हमारे पास कितना हो जाएगा एक सौ सैंतीस इंटू बयालीस प्लस अट्ठानवे इंटू एक सौ चौबीस, ठीक है। और टोटल स्टूडेंट, टोटल स्टूडेंट हमारे पास में कितने हैं भाई बयालीस और अट्ठानवे, यानी कि बयालीस और अट्ठानवे, ये आ गया। जो टोटल इसका जो निकलेगा वो हमारे पास में आ जाएगा। अब जब हम इसको आगे हल करेंगे तो हमारे पास में आता है सत्रह हजार, इसको सॉल्व करने पे सत्रह हजार नौ सौ छह और ये हो जाएंगे एक सौ चालीस। जब मैं इसको डिवाइड करती हूँ तो मेरे पास में आता है एक सौ सत्ताईस पॉइंट नौ। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो कितना है हमारे पास में एक सौ सत्ताईस पॉइंट नौ। ध्यान हमें ये रखना है कि जो टोटल है एवरेज जब भी निकालोगे तो अलग अलग जो इनका एवरेज दे रखा है पहले उनसे टोटल नंबर निकाल लो, फिर उसके बाद में यहाँ पे टोटल करके उनको लिखना है। और टोटल स्टूडेंट जिनका पूछा है क्लास में मिला करके, तो यानी कि लड़के और लड़कियों टोटल जितने भी हैं उनकी संख्या हमारे को यहाँ लिख देनी है और फिर उसको डिवाइड करके इसको इस तरीके से हल कर लेना है, ठीक है। तो देखिए ये हमारे पास में आ गया टोटल नंबर और ये टोटल स्टूडेंट। जब इसको हम हल करते हैं तो ये आ जाता है सत्रह हजार नौ सौ छह। डिवाइड करते हैं तो कितना करेंगे किससे, टोटल कितने हो गए एक सौ चालीस, तो ये डिवाइड करने पे हमारे पास में आ जाता है एक सौ सत्ताईस पॉइंट नौ। तो इसका जो राइट आंसर है वो कितना होगा हमारे पास में एक सौ सत्ताईस पॉइंट नौ, ठीक है। अब चलिए अगले प्रश्न में चलते हैं। अगला प्रश्न है हमारे पास में लाभ और हानि से। तो देखिए प्रश्न में है बेहतर वस्तुओं को बेचने पर एक आदमी को नौ वस्तुओं के विक्रय मूल्य की हानि होती है। बेहतर वस्तुओं को बेचने पर एक आदमी को नौ वस्तुओं के विक्रय मूल्य की हानि होती है और हमसे क्या पूछा है प्रश्न में, हानि का प्रतिशत ज्ञात करो। लाभ हानि का प्रश्न है, बहुत ही आसान प्रश्न है। देखिए बेहतर वस्तुओं को बेचने पर अगर कोई व्यक्ति जो है बेहतर वस्तु को बेच रहा है तो इसका मत, और उसको बेचने पर उसको हानि तो हो रही है, लेकिन कितनी हानि हो रही है, नौ वस्तुओं का जो विक्रय मूल्य है उसके उसके बराबर ही हानि हो रही है। तो यानी कि सबसे पहले हम मान के मानेंगे मान के चलेंगे तो देखो एक वस्तु जो है उसका जो विक्रय मूल्य मान लिया हमने कितना है एक रुपया मान लिया, ठीक है। एक वस्तु है जिसका विक्रय मूल्य हमने क्या मान लिया, एक एक रुपया मान लिया, ठीक है। तो जो उसको हानि हुई वो कितने, नौ वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर हुई। एक वस्तु का विक्रय मूल्य एक रुपया है तो नौ वस्तु का विक्रय मूल्य कितना होगा, नौ रुपए। यानी कि उसकी जो हानि है वो हानि कितने रुपए की हानि है उसके पास में, नौ रुपए की हानि हुई है उसको, ठीक है। अब नौ रुपए की हानि हुई है बहत्तर वस्तुओं को बेचने पर, बहत्तर वस्तुओं को बेचने पर, यानी कि बहत्तर वस्तुओं को उसने कितने में बेचा, बहत्तर रुपए में बेचा, ठीक है। बहत्तर वस्तुओं को उसने बेचा है कितने रुपए में, बहत्तर रुपए में बेचा है। अब देखिए बहत्तर रुपए में बेचा है, हानि कितने रुपए की हुई, नौ रुपए की हुई। यानी कि उसका जो क्रय मूल्य था बहत्तर वस्तुओं का, जो बहत्तर वस्तुओं का जो क्रय मूल्य है वो कितना था, ना लाभ हो ना हानि हो, इसके लिए तो क्या होना चाहिए, बराबर होना चाहिए। तो इसको हानि हो रही है, यानी कि बहत्तर वस्तुओं का जो क्रय मूल्य था वो कितना था, नौ रुपए तो कम से कम और आते। तो ये था बहत्तर प्लस नौ कितने हो गए, इक्यासी रुपए। जो बहत्तर वस्तुओं का जो क्रय मूल्य था वो कितना था, इक्यासी रुपए। अब हमसे क्या पूछा है, हानि का प्रतिशत। देखिए बहत्तर वस्तुओं का विक्रय मूल्य हमारे को पता लग गया कितना है, बहत्तर रुपए। हानि हमारे को पता लग गई कितनी है, नौ रुपए। क्रय मूल्य हमारे को पता लग गया कितना है, इक्यासी रुपए। हमारे पास में जब भी क्रय मूल्य निकालेंगे, क्रय मूल्य क्या होगा हमारे पास में, विक्रय मूल्य प्लस हानि, ये निकल के आ जाएगा। तो हमारे पास में क्रय मूल्य कितना हो गया, इक्यासी रुपए। अब हमसे पूछा है प्रश्न में कि हानि का प्रतिशत क्या होगा, तो हानि प्रतिशत हम निकालते हैं। हानि प्रतिशत हमारे पास में होता है, हमारे पास उत्तर है हानि प्रतिशत का, जितनी हानि हुई है वो अपॉन में हमारे पास में आ जाएगा क्रय मूल्य और इंटू सौ, ठीक है। तो हानि कितने रुपए की हुई है हमारे को, हानि हुई है नौ रुपए की, तो नौ, क्रय मूल्य कितना है हमारे पास में, इक्यासी इंटू सौ, ठीक है। जब हम इसको हल करेंगे तो ये नौ बार गया और ये सौ बटे नौ, कितने की हानि हो गई हमारे को, हानि हो गई है ग्यारह से ही एक बटे नौ प्रतिशत की, ठीक है। ग्यारह से एक बटे नौ प्रतिशत की हमारे को हानि हुई है। एक बार वापस से देख लेते हैं। एक वस्तु का विक्रय मूल्य है हमारे पास में एक रुपए, ठीक है। हानि कितने की हुई, नौ वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर हानि हुई, यानी कि कितने की हानि हुई उसको, नौ रुपए की हानि हुई है। तो विक्रय मूल्य बहत्तर वस्तुओं का जो विक्रय मूल्य कितना हुआ हमारे पास में, बहत्तर रुपए। तो क्रय मूल्य कितना होता, क्रय मूल्य कितना हुआ, इक्यासी रुपए, क्योंकि इक्यासी रुपए में अगर इक्यासी रुपए की वस्तु थी, नौ रुपए की जब उसको हानि हुई तो यानी कि वस्तु को उसने कितने में बेचा, बहत्तर में बेचा, ठीक है। तो इसका जो क्रय मूल्य है वो हमारे पास में कितना होगा, इक्यासी रुपए। इसके बाद में जो हानि प्रतिशत है वो हानि प्रतिशत कैसे निकालेंगे हम, जितने रुपए की हानि हुई बटे क्रय मूल्य इंटू सौ, तो कितने प्रतिशत की हानि हुई इसको, ग्यारह से एक बटे नौ प्रतिशत की हानि हुई, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या हो गया, ग्यारह से एक बटे नौ प्रतिशत। अब देखिए अगला जो प्रश्न है, अगला प्रश्न भी हमारे पास में लाभ हानि से ही है। प्रश्न है हमारे पास में सोलह वस्तुओं का क्रय मूल्य चौदह वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है। सोलह वस्तुओं का क्रय मूल्य चौदह वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है, लाभ या हानि प्रतिशत ज्ञात करो। देखिए कैसा बहुत ही सिंपल सा प्रश्न है। सोलह वस्तुओं का जो क्रय मूल्य है हमारे पास में वो बराबर है किसके, चौदह वस्तुओं के विक्रय मूल्य के, ठीक है। और हमसे प्रश्न में पूछा है कि लाभ और हानि प्रतिशत बताइए। लाभ होगा तो वो प्रतिशत बताइए और अगर हानि प्रतिशत होता है तो वो हानि प्रतिशत बताइए, ठीक है। तो देखिए हमारे पास में सोलह वस्तुओं का, ये भी वस्तुएं और ये भी वस्तुएं, ठीक है। जब मैं इनका अनुपात निकालूंगी तो ये क्या हो जाएगा, आ, हमारे पास में जब ये इधर अनुपात जब हम निकालेंगे तो क्रय मूल्य अनुपात विक्रय मूल्य को इधर अपॉन में लाने पर क्रय मूल्य अनुपात विक्रय मूल्य कितना होगा मेरे पास में, चौदह बटे सोलह, ठीक है। इसको सॉल्व करने पर दो सात चौदह, दो आठ सोलह, ठीक है। यानी कि क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य का जो अनुपात है वो कितना है, सात अनुपात आठ। यानी कि अगर मान के चलें कि एक वस्तु का मूल्य जो एक रुपए है तो आ, मतलब सात एक्स है तो उसका क्रय मूल्य कितना हो जाएगा, सात एक्स, ठीक है, और विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा, आठ एक्स, ठीक है। अब इस पे देखो कितने का लाभ हो रहा है उसको, एक एक रुपए का लाभ हो रहा है, क्रय मूल्य ये है और विक्रय मूल्य क्या है ये, यानी कि उसको कितने का लाभ हो रहा है, एक रुपए का लाभ हो रहा है, ठीक है। एक रुपए का लाभ हो रहा है, किस पे लाभ हो रहा है उसको, लाभ हुआ उसको एक रुपए का, ठीक है। और क्रय मूल्य कितना है उसका, क्रय मूल्य अपने पास में वही सात, ठीक है, क्रय मूल्य हो गया हमारे पास में सात। अब हमसे प्रतिशत पूछा है तो प्रतिशत के लिए किससे गुणा कर देंगे, वही सौ से गुणा कर देंगे। तो यानी कि जो इसका लाभ प्रतिशत, इसमें लाभ प्रतिशत निकलेगा, इसमें हानि नहीं हो रही है, क्योंकि सात से इंक्रीमेंट कितने का हो रहा है, एक रुपए का, और इंक्रीमेंट होने पे कितने का लाभ हो रहा है हमारे को, एक रुपए का, यानी कि आठ रुपए में वो वस्तु बिक रही है। तो ये लाभ प्रतिशत जब हम निकालेंगे तो लाभ प्रतिशत के लिए क्या हो जाएगा, एक बटे सात इंटू सौ। लाभ एक रुपए का कितने पे हुआ, सात पे, इंटू किया सौ से, तो हमारे पास में ये क्या आ गया, सौ बटे सात। जब इसको हल करेंगे तो ये आ जाता है हमारे पास में चौदह सही दो बटे सात प्रतिशत लाभ, ना कि हानि। तो इसका जो सही आंसर होगा वो क्या होगा, चौदह सही दो बटे सात प्रतिशत लाभ, हानि नहीं होगा, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखिएगा। अगले एक बार देखिए वापस से, सोलह वस्तुओं का क्रय मूल्य है चौदह वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर, क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य का जो अनुपात है वो कितना आ गया हमारे पास में, सात बटे आठ, ठीक है। तो सात से आठ पे उसको लाभ हो रहा है कितने रुपए का, एक रुपए का, ठीक है। लाभ जो है, लाभ प्रतिशत जो हमसे पूछा है, लाभ प्रतिशत में हम लाभ बटे क्रय मूल्य इंटू सौ, ये कितना हो जाएगा, चौदह से दो बटे सात प्रतिशत आ जाएगा, क्या आपका लाभ आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए अब अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है हमारे पास में, अगला प्रश्न हमारे पास में साधारण ब्याज से। तो देखिए साधारण ब्याज से हमारे पास में प्रश्न है। प्रश्न क्या कह रहा है, सोलह सौ रुपए की धनराशि पर, यानी कि मूलधन जो दिया हुआ है वो हमारे को क्या दे रखा है, मूलधन है हमारे पास में सोलह सौ रुपए, ठीक है। दो वर्ष तीन महीने का साधारण ब्याज, समय कितना दे दिया है, समय हमारे को दे दिया है दो वर्ष तीन महीने, ठीक है, और तीन महीने का साधारण ब्याज, यानी कि प्रश्न में हमें साधारण ब्याज तो पहले से ही दिया हुआ है। साधारण ब्याज कितना दे रखा है हमारे को, दो सौ बावन रुपए। साधारण ब्याज जो है हमारे को कितना दे रखा है, ऐसा ही जो है वो कितना दे रखा है हमारे को, दो सौ बावन रुपए दे रखा है। और हमसे प्रश्न में पूछा है कि ब्याज की दर क्या है, तो ब्याज की दर यानी कि रेट हमसे पूछी है कि रेट क्या है। तो देखो साधारण ब्याज का जो फॉर्मूला होता है वो फॉर्मूला हमारे को सभी को पता है। साधारण ब्याज का फॉर्मूला होता है P into R into T upon hundred. ठीक है, अब देखिए इस प्रश्न में ध्यान देने वाली बात यह है कि हमसे जो प्रश्न पूछा है वो क्या है, समय जो दिया हुआ है वो कितना है, दो वर्ष तीन महीने। तो जब इस महीने में जो समय दे रखा है उसको हम वर्ष में कन्वर्ट करते हैं, वर्ष में कन्वर्ट करने के लिए हम उसको किससे डिवाइड कर देंगे, बारह से डिवाइड कर देंगे। तो यानी कि जो हमारा जो समय है वो क्या हो जाएगा, दो वर्ष तो ये है ही, साथ में प्लस तीन महीने को जब मैं कन्वर्ट करूंगी वर्ष में तो ये कितना हो गया, तीन बटे बारह वर्ष। ये हो गया दो वर्ष प्लस तीन बटे बारह हो गया एक बटे चार वर्ष। जब इसको हल किया तो ये हो गया मेरे पास में चार दूनी आठ प्लस एक नौ, नौ बटे चार वर्ष। ठीक है, यानी कि जो हमारा समय है वो कितना हो गया, नौ बटे चार वर्ष। ऐसा ही हमें दिया हुआ है दो सौ बावन, मूलधन हमारे पास में है सोलह सौ, दर हमें ज्ञात करनी है और समय हमारे पास में है नौ बटे चार और बटे में है हमारे पास में सौ। ठीक है, अब हमें इससे हल करना और हल करके आ, किसकी वैल्यू निकालनी है, आर की वैल्यू निकालनी है। तो देखो हल करेंगे कैसे, आर बराबर हमारे पास में क्या हो जाएगा, दो सौ बावन इंटू सौ इंटू चार, क्रॉस मल्टीप्लाई होकर के इधर चले गए, अब डिवाइड में हो जाएंगे सोलह सौ इंटू नौ। ठीक है, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, ठीक है, चार और ये कितने हो गए चार। ठीक है, जब इसको डिवाइड करूंगी थर्टी सिक्स को इससे तो ये मेरे पास में आ जाता है सात परसेंट। कितना आ जाएगा, सात परसेंट। ठीक है, तो यानी कि जो इसकी दर है, ब्याज की दर, वो कितनी आ जाएगी हमारे पास में, सात परसेंट। देखिए समय जो है हमारे पास में, समय कितना था, दो वर्ष तीन महीने, वर्ष समय को हमने वर्ष में कन्वर्ट कर लिया, महीने में जो समय दिया हुआ था उसको हमने वर्ष में कन्वर्ट कर लिया, बारह से डिवाइड करके, तो हमारे पास क्या आ गया, नौ बटे चार वर्ष आ गया। इसके बाद में हमारे को जो दिया हुआ था वो हमने लिख लिया, पी बराबर दे रखा है हमारे को सोलह सौ, दर हमें ज्ञात करनी है और टाइम कितना हो गया नौ बटे चार वर्ष। और एसआई का जो फॉर्मूला है, साधारण ब्याज का जो सूत्र है, P into R into T upon hundred, जब इस सूत्र में हम इनके दिए हुए मान रखते हैं तो हमारे पास में क्या आता है, दो सौ बावन बराबर सोलह सौ इंटू आर इंटू नौ बटे सौ इंटू चार। ठीक है, जब इसको हल करते हैं तो हमारे पास में आर का मान निकल के आ जाता है, कितने परसेंट निकल के आता है आर का, आर का मान सात परसेंट। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर है वो हमारे पास क्या हो जाएगा, सात परसेंट। चलिए अब आगे नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है हमारे पास में, किसी राशि का साधारण ब्याज मूलधन का चार बटा नौ है। किसी राशि का साधारण ब्याज जो दे रखा है वो क्या है, मूलधन का चार बटा नौ दे रखा है। यदि दिए गए धन पर ब्याज की वार्षिक दर, दिए गए धन पर ब्याज की वार्षिक दर तथा समय समान हो तो ब्याज दर क्या होगी। प्रश्न में हमसे ब्याज दर पूछी है और साथ में ये भी कहा है कि ब्याज की जो वार्षिक दर है वो समय के समान है, यानी कि अगर चार साल के लिए या चार वर्ष के लिए धन उधार दिया गया है तो उसकी जो वार्षिक दर है वो कितनी होगी, चार परसेंट। ठीक है, तो ब्याज की जो वार्षिक दर है वो भी समान है और समय भी क्या है, समान है। तो देखिए अब हमारे पास में सबसे पहले जो दिया हुआ है वो लिख लेते हैं। पी हमारे पास में दिया है, मूलधन जो है वो हमारे पास में पी ही माना हमने। ठीक है, किसी राशि का साधारण ब्याज मूलधन का कितना दे रखा है, चार बटे नौ, तो यानी कि जो साधारण ब्याज है, जो एसआई का जो मान है, इस मूलधन का कितना है, चार बटे नौ, यानी कि पी का कितना हो गया, चार बटे नौ। यदि दिए गए धन पर ब्याज की वार्षिक दर आर अगर मैंने मान ली एक्स परसेंट है, आर अगर मैंने मान ली एक्स परसेंट है, समय भी कितना होगा हमारे पास में, एक्स ही होगा। ठीक है, दोनों समान है। तो अब हमसे पूछा है कि ब्याज दर क्या होगी, तो एसआई का वही फॉर्मूला यूज करेंगे। एसआई का फॉर्मूला हमारे पास में वही P into R into T upon hundred, ये आ गया हमारे पास में। P की वैल्यू हमारे पास में P है ही, तो देखिए इंटू आर हमारे पास में x और T भी हमारे पास में क्या है, x upon में हंड्रेड। ठीक है, अब साधारण ब्याज हमारे को कितना दे रखा है, साधारण ब्याज दे रखा है मूलधन का चार बटे नौ, तो ये क्या हो गया, चार बटे नौ इंटू पी, इसके बराबर होगा। इस पी से ये पी कैंसिल हो गया, यहाँ पे एक्स स्क्वायर इक्वल्स टू ये इधर जाके मल्टीप्लाई होके हो गया हमारे पास में चार सौ बटे नौ। जब मैं यहाँ से इसको हल करूंगी तो x बराबर क्या आ जाएगा, अंडर रूट ऑफ चार सौ बटे नौ। चार सौ वर्ग होता है किसका, बीस का, यानी कि चार सौ का वर्गमूल हो गया हमारे पास में बीस, और नौ का वर्गमूल क्या हो जाएगा हमारे पास में तीन, तो यानी कि x बराबर क्या आ गया मेरे पास में बीस बटे तीन। जब इसको हल करेंगे तो ये हो गया तीन, छह से ही दो बटे तीन प्रतिशत। ठीक है, तो यानी कि जो ब्याज की जो दर है हमारे पास में वो क्या हो गई, छह से ही दो बटे तीन प्रतिशत। इसका जो सही आंसर है वो हमारे पास में क्या हो गया, छह से दो बटे तीन प्रतिशत। आगे देख लीजिए वापस से, मूलधन हमारे पास में P है, दर हमारे पास में x प्रतिशत है ही, ऐसा ही हमारे पास दे रखा है चार बटे नौ इंटू पी, समय हमारे पास में टी वो ही है, एक्स है, यानी कि दोनों बराबर है। अतः सूत्र से मान जब हम रखेंगे, सिंपल इंटरेस्ट के जो फॉर्मूला है, साधारण ब्याज का जो सूत्र है, उसमें जब हम मान रखेंगे तो हमारे पास में चार बटे नौ इंटू पी इंटू बराबर P into X into X upon hundred. ठीक है, जब इसको हल किया तो हमारे पास में वैल्यू आ जाएगी एक्स बराबर चार सौ बटे नौ, बीस बटे तीन, ये आ गया छह से दो बटे तीन प्रतिशत इसके ब्याज की दर आ गई। तो चलिए अब अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। इसका जो सही आंसर है छह से दो बटे तीन प्रतिशत। अगला प्रश्न है हमारे पास में छह हजार नौ सौ दस का इक्यासी द्वारा विभाजित किया जाता है तब शेषफल क्या होता है। तो देखिए सिंपल जो हमारा डिवीजन मेथड है उस मेथड से हो जाएगा कि जब छह हजार नौ सौ दस में इक्यासी से डिवाइड करेंगे हम तो हमारे पास में शेषफल क्या बचेगा, पच्चीस बचेगा। जो हम डिवीजन जो हम बचपन से करते आ रहे हैं वही डिवीजन मेथड अप्लाई करना है और उससे सॉल्व करेंगे तो हमारे पास में इसका आंसर निकल के आ जाएगा। शेषफल पूछा है, शेषफल हमारे पास में ये होता है, तो शेषफल हमारे पास लास्ट में जो बचा है कितना, पच्चीस, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, पच्चीस।
ठीक है, अब अगला प्रश्न है हमारे पास में 9 और 90 के बीच सभी संख्याओं का औसत क्या है जो 8 से भाज्य है। तो देखिए हमारे पास में 9 और 90 के बीच सभी संख्याओं का औसत क्या है। तो देखिए संख्या शुरू हो रही है 9 से और खत्म किस पे हो रही है, 90 पे। हमसे पूछा उनका औसत, औसत क्या है, यानी कि पहले संख्याएं तो मालूम हो तभी तो औसत मालूम चलेगा। जो 8 से भाज्य है, 8 से भाज्य संख्या है, पहली संख्या 8 से भाज्य 8 ही है, लेकिन वो 9 में हमसे क्या बोला है, 9 और 9 के बीच में, तो 8 के बाद में जो संख्या, 9 के बाद में जो संख्या आएंगी वो 8 से भाज्य वाली संख्या कौन कौन सी आ जाएंगी हमारे पास में, हमारे पास आएंगी 16, 24, 32, 48 और लास्ट कौन सी संख्या होगी, 88। तो देखिए कितनी संख्याएं हो गई है ऐसी टोटल हमारे पास में, हमारे पास ऐसी टोटल संख्याएं कितनी हो गई है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 और 10। ठीक है, तो जब हमें इसका 10 संख्या है, इन 10 संख्याओं का हमारे को मालूम चल गया कि 10 संख्या हमारे पास में है। तो देखिए इसको करने के लिए 10 संख्या हमारे को मालूम चल चुकी है कि इनका जो औसत हमें निकालना है, तो इनका औसत निकालने के लिए क्या करेंगे, इन संख्याओं का योग। एक तरीका तो यह है कि जब हम इन संख्याओं का क्या कर दें, योग कर दें, इन संख्याओं का योग कर दें, और संख्याएं कितनी है टोटल, 10 है, 10 से विभाजित करने पे इन संख्याओं का क्या निकल के आ जाएगा, औसत निकल के आ जाएगा। एक तरीका और है, वो तरीका यह है कि जैसे कि अपने पास में जो पहली संख्या है वो क्या है, 16, आखिरी संख्या कौन सी है, 88। ठीक है, तो जब आपसे औसत पूछा जाए तो हमारे पास में क्या होगा, टोटल संख्या एन, एन टोटल संख्या कितनी है हमारे पास में, 10। एक तरीका और है, 9 और 90 के बीच 8 से भाज्य सबसे छोटी संख्या क्या होगी, 16, एवं सबसे बड़ी संख्या क्या होगी, 88। ए एन जो हम निकालेंगे वो ए एन ही समांतर श्रेणी वाला जो फॉर्मूला हम यूज करते हैं, ए एन बराबर क्या होता है, A plus N minus one into D. ये एन निकालने के लिए तरीका है कि एन हम दो तरीके से निकाल सकते हैं। एन या तो आप ऐसे याद करके निकाल सकते हैं कि भाई 8 से जो जो संख्याएं डिविजिबल है, जैसे तो छोटी संख्याएं दे रखी है 8 के बाद में 8 से जो संख्या डिविजिबल है उनको हम लिख लेंगे कि लिख करके और फिर काउंट कर ले कि इतनी संख्या है जो 8 से डिविजिबल है। बाकी एन निकालने का एक तरीका और है, समांतर श्रेणी का जो फॉर्मूला होता है उस फॉर्मूले से हम इसको हल करेंगे। ए एन क्या है यहाँ पे देखो, 9 और 90 के बीच में 8 से सबसे छोटी संख्या डिविजिबल है वो कौन सी है, 16, और सबसे बड़ी संख्या है वो कौन सी है, 88। तो ए एन बराबर क्या होता है, A plus N minus one into D होता है। ए एन बराबर क्या होता है, A plus N minus one into D. यहाँ जो ए एन है वो क्या है, आखिरी पद, आखिरी पद अपने पास में क्या है, 88। ए एन जो होता है वो क्या होता है हमारे पास में, आखिरी पद होता है। ठीक है, और जो ए होता है वो होता है हमारा प्रथम पद। ए होता है हमारा कैसा पद होता है, प्रथम पद, जो कि 8 से डिविजिबल है इसमें। और n minus one, n तो हमें निकालना है कि ऐसी कितनी संख्या है जो कि 8 से विभाजित होंगी। तो देखिए, और साथ में d, डी होगा उन पदों के बीच में अंतर। जब कोई संख्या आठ से डिविजिबल है उसमें कम से कम यानी कि आठ का अंतर तो है ही, तो यानी कि जो डी है वो क्या अपना अंतर है, वो पदों के बीच में अंतर, वो अंतर कितना होगा हमारे पास में आठ। जब हम इसको हल करेंगे तो हमारे पास में एन का जो मान है वो कितना निकल के आएगा, जब अट्ठासी माइनस सोलह डिवाइड बाय एट प्लस ये माइनस वन इधर आकर के क्या हो जाएगा प्लस वन। जब इसको सॉल्व करेंगे तो देखो बहत्तर बटे आठ प्लस वन, इसको डिवाइड किया नौ प्लस वन कितना हो गया दस, टोटल दस संख्याएं आ गई। यानी कि अपने पास में कितनी संख्या है, दस संख्या ऐसी है जो कि किससे डिविजिबल है, आठ से डिविजिबल है। ठीक है, ये तो एक तरीका है एन निकालने का, और एक तरीका पता ही है कि हम खुद ही वो संख्याएं लिखें कि जो कि आठ से डिविजिबल है, जैसा कि मैंने पहले भी लिख करके आपको बताया था। ठीक है, तो अब इसके बाद में तो इसका जो राइट आंसर आ जाएगा हमारे पास कितना आ जाएगा फिफ्टी टू। अब देखिए इन संख्याओं का जो योग है वो क्या होगा हमारे पास में एन बाई टू, पहली संख्या प्लस अंतिम संख्या, और एन हमारे पास में हमने निकाला ये कितना है दस बटे दो। ठीक है, तो दस बटे दो सोलह प्लस अट्ठासी बराबर पांच इंटू एक सौ चार, कितना आ गया हमारे पास में पांच सौ बीस आ गया। जब हम इसको पांच सौ बीस को डिवाइड करते हैं किससे, दस से, क्योंकि हमसे क्या पूछा है औसत, और औसत में इन संख्याओं का जब हम योग निकाल लिया हमने कितना आ गया हमारे पास में 520 आ गया। जब हम इनका औसत निकालेंगे तो औसत कितना हो जाएगा हमारे पास में 520 बटे दस, टोटल योग बटे जितनी संख्याएं थी वो कितनी आ गई 520 बटे दस, हमारे पास औसत निकल के आ गया बावन। तो यानी कि इसका जो राइट आंसर है वो क्या हमारे पास में बावन। ठीक है, तो अब नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है हमारे पास में A cube plus B cube बराबर अट्ठाईस और साथ में हमारे को दे रखा है ए प्लस बी बराबर चार। तो हमसे पूछा है कि ए बी का मान क्या है, हमसे प्रश्न में पूछा है कि ए बी का मान क्या है। तो देखो A cube plus B cube बराबर अट्ठाईस हमारे को दिया हुआ है, ठीक है, और साथ में हमारे को ये भी दिया हुआ है कि ए प्लस बी बराबर चार है। प्रश्न में हमसे पूछा है कि ए बी का मान क्या है, तो देखिए हम, हमने एक फॉर्मूला पढ़ा हुआ है A cube plus A cube plus B cube बराबर क्या होता है, ए प्लस बी का whole cube minus three A B into A plus B. एक फॉर्मूला हमने पढ़ा हुआ है कि A cube plus B cube बराबर क्या होता है, ए प्लस बी का whole cube minus three A B into A plus B. ठीक है, तो अब इस फॉर्मूले का जब हम यूज करेंगे तो यूज देखो कैसे करेंगे। A cube plus B cube हमारे को दे रखा है, कितना दे रखा है अट्ठाईस, ठीक है, और ए प्लस बी हमारे को कितना दे रखा है चार, तो ये क्या हो जाएगा चार का cube minus three, A B की वैल्यू हमसे पूछी है ही तो ये A B as it is आ जाएगा, और ए प्लस बी का मान हमारे को कितना दे रखा है चार। ठीक है, तो जब हम इसको हल करेंगे अट्ठाईस, चार का क्यूब कितना होगा सिक्सटी फोर माइनस ये कितना हो जाएगा बारह ए बी। ठीक है, तो जब इस तरीके से इसको हल करेंगे हम ये इधर आकर के प्लस के हो जाएंगे बारह ए बी, ये चौसठ माइनस अट्ठाईस, ठीक है। ये जब इसको हम हल करेंगे तो बारह ए बी इधर आ जाएगा, ये बच गए छह, ये हो गए छत्तीस, ठीक है। अब हमारे पास में जब ए बी का मान पूछा है हमसे तो ए बी का मान कितना होगा, छत्तीस बटे बारह, ये हो गया हमारे पास में तीन, ठीक है। तो इसके लिए आपको सबसे पहले ध्यान होना चाहिए, प्रश्न में हमसे पूछा है कि A cube plus B cube बराबर कितना है, अट्ठाईस है, ए प्लस बी हमारे को दे रखा है चार, और हमसे प्रश्न में पूछा है कि ए बी का मान क्या है, तो हमें फॉर्मूला पता है कि A cube plus B cube बराबर होता है ए प्लस बी के whole cube minus three A B into A plus B के। तो A cube plus B cube का जो मान दिया हुआ है वो मान हमने यहाँ रखा, ए प्लस बी का जो मान दिया हुआ है वो मान हमने यहाँ रखा, ए बी का मान हमसे पूछा ही है और ए प्लस बी का मान हमें दिया हुआ है यहाँ रखा। तो जब इसको हल किया, हल करने पर हमारे पास में ए बी का जो मान निकल के आया वो ए बी का मान हमारे पास कितना निकल के आया, तीन, यानी कि इसका जो राइट आंसर होगा वो कितना हो जाएगा हमारे पास में तीन, ठीक है। इसका राइट आंसर हमारे पास कितना हो जाएगा, तीन। चलिए अब नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है हमारे पास में, एक भिन्न का छह गुना उस भिन्न के व्युत्क्रम के सात गुना से ग्यारह अधिक है। एक भिन्न दे रखी है उसका छह गुना, ठीक है, उस भिन्न के व्युत्क्रम के सात गुना से ग्यारह अधिक है, ठीक है। तो और हमसे पूछा है क्या वह भिन्न क्या है, तो देखिए सबसे पहले हमने मान लिया कि हमारे पास में जो भिन्न है वो क्या है, एक्स भिन्न है। अब व्युत्क्रम पूछा है तो यानी कि व्युत्क्रम में क्या हो जाएगी, वो भिन्न कैसी हो जाएगी हमारे पास में, व्युत्क्रम में भिन्न हो जाएगी वन अपॉन एक्स। तो हमारे पास में इसका जो व्युत्क्रम आएगा वो क्या आ जाएगा, वन अपॉन एक्स, ठीक है। अब हमसे पूछा है, कहा है प्रश्न में कि भिन्न का छह गुना, तो इस भिन्न का छह गुना यानी कि ये हो गया, भिन्न के व्युत्क्रम के सात गुना से अधिक है, भिन्न का व्युत्क्रम और इसका भी कितना सात गुना, तो इसका व्युत्क्रम का सात गुना कितना होगा मेरे पास में, सात बटे एक्स। व्युत्क्रम के सात गुना से, इसके सात गुना से कितना अधिक है, ग्यारह अधिक है, सात गुना से कितना अधिक है, ग्यारह अधिक है, ठीक है। तो यानी कि ये जो छह एक्स है ये बराबर है भिन्न के व्युत्क्रम के सात गुना से ग्यारह, ग्यारह ज्यादा है मतलब सात गुना है और उसके उसमें भी कितना ज्यादा, ग्यारह ज्यादा है। तो देखो जब इसको हल करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, छह एक्स माइनस सात अपॉन एक्स बराबर कितना हो गया, ग्यारह। यानी कि इसको इस तरीके भी कह सकते हैं कि भिन्न और उसके व्युत्क्रम के मध्य जो अंतर है वो कितने का अंतर है, ग्यारह का अंतर है, ठीक है। तो ये जब इसको अब आगे हम हल करेंगे तो देखो प्रश्नानुसार जब हमने हल किया, ये आ गया हमारे पास में छह एक्स माइनस सात अपॉन एक्स इक्वल टू क्या आ गया, ग्यारह। देखिए अब ये हमारे पास में एक द्विघात समीकरण आ गई, six x square minus eleven x minus seven. जब हम इसको आगे हल करेंगे तो इस तरीके से हल करना है हमारे को गुणनखंड विधि से। गुणनखंड विधि में हम करेंगे, दो संख्या इस तरीके से लेनी है कि जिनका जब मैं योग करूं या जोड़ घटाती हूँ उनको तो मेरे पास में क्या आ जाए, इलेवन आ जाए, माइनस के इलेवन, और जब मैं उनको गुणा करूँ तो मेरे पास में क्या आ जाए, माइनस के बयालीस, क्योंकि छह सात कितने होते हैं, माइनस के बयालीस। ये हो गए सिक्स इंटू माइनस सेवन कितना हो गया, माइनस फोर्टी टू। तो ऐसी दो संख्या हमारे को मिली है, दो संख्या कौन सी हो गई, माइनस फोर्टीन और थ्री। जब मैं उनको ऐड करती हूँ तो मेरे पास में आ जाता है इलेवन, और जब मैं उनको मल्टीप्लाई करती हूँ तो मेरे पास में कितना आ जाता है, माइनस के फोर्टी टू। तो देखो जब इसको आगे हल करेंगे हम तो आगे हल करने पर हमारे पास में इसमें कॉमन लिया हमने हमने तो टू टू एक्स कॉमन आ गया, तो यहाँ बचेगा हमारे पास में two x into two three जा सिक्स एक्स, तो यहाँ आ जाएगा हमारे पास में three x minus seven plus यहाँ कॉमन लिया तो कितना हो गया one into three x minus seven. इन दोनों में कॉमन है हमारे पास में थ्री एक्स माइनस सेवन, तो कॉमन ले लेंगे हम थ्री एक्स माइनस सेवन और यहाँ अंदर बच जाएगा टू एक्स प्लस वन, ये आ गया। तो अब यहाँ से जब मैं x की वैल्यू निकालूंगी, x की वैल्यू निकल के आती है मेरे पास में क्या, सात बटे तीन, और x की वैल्यू क्या निकल के आती है, माइनस के एक बटे दो। ठीक है, तो जब हम हमारे पास में आप देखिए ऑप्शन में क्या हमारे को दे रखा है, तो वह भिन्न क्या है, वो जो भिन्न है हमारे पास में वो क्या निकल के आई, या तो होगी सात बटे तीन या क्या है माइनस के एक बटे दो। तो देखिए पांच बटे तीन नहीं है, सात बटे तीन हमारा कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर सेकंड। तो इसका जो राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा, सात बटे तीन। ठीक है, तो अब अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न क्या है, अगला प्रश्न है हमारे पास में सत्ताईस एन फोर संख्या ग्यारह से पूर्णतः विभाज्य है, तो एन का मान क्या है। सत्ताईस एन फोर संख्या ग्यारह से पूर्णतः विभाज्य है, किस संख्या से विभाज्य है, ग्यारह से पूर्णतः विभाज्य है, तो एन का मान क्या है। तो देखो हमारे पास में ऑप्शन दे रखे हैं, ऑप्शन में हम एन की जगह एक एक वैल्यू को रखकर भी मान निकाल सकते हैं, एन की जगह एक एक वैल्यू को रखकर भी मान निकाल सकते हैं। जैसे कि मैं सत्ताईस एन की जगह पहला ऑप्शन ले रही हूं दो, जब मैं इसको डिवाइड करूंगी ग्यारह से, तो ग्यारह से डिवाइड करने पर मेरे पास में आता है, यहां से डिवाइड किया ग्यारह दूना बाईस, बच गए मेरे पास पांच। फिर उसके बाद में जब मैं करूंगी ग्यारह चौक चौवालीस, ठीक है, ग्यारह पंजे पचपन, पचपन ज्यादा हो जाएंगे तो यानी कि चार बार गया, ग्यारह चौक चौवालीस, बच गए कितने आठ। फिर उसके बाद में जब मैं करूंगी तो कितना हो जाएगा, ग्यारह सात सतहत्तर और ग्यारह आठ अट्ठासी, यानी कि सात बार गया और मेरे पास में रिमाइंडर बच जाएगा, अवशेष शेषफल बचेगा, वो कितना बच जाएगा सात। यानी कि यहाँ वो संख्या नहीं आएगी क्योंकि हमारे को कहा है कि ग्यारह से पूर्णतः विभाज्य है, ग्यारह से पूर्णतः विभाज्य, तो यानी कि यहाँ वही संख्या आएगी जिससे कि ग्यारह, ये एक पूरा जो नंबर है इस तरीके का नंबर बनेगा कि ये ग्यारह से पूरी तरह क्या हो जाए, डिविजिबल हो जाए, ग्यारह से पूर्णतः क्या हो जाए, विभाज्य हो जाए। तो देखिए यानी कि जो पहला ऑप्शन है वो तो क्या हो गया हमारा, गलत हो गया। अब इसके बाद में जो सेकंड ऑप्शन है उस सेकंड ऑप्शन को रख के चेक करती हूँ मैं, सत्ताईस चौहत्तर, ठीक है। जब मैं इसको डिवाइड करती हूँ ग्यारह से तो मेरे पास में आता है ग्यारह दूना बाईस, बच गए मेरे पास में पांच, ठीक है। फिर हमारे पास आता है ग्यारह पंजे पचपन, ठीक है, ये हो गया ग्यारह पंजे पचपन, बच गए हमारे पास में दो। ये फिर उसके बाद में यहाँ संख्या हो गई चौबीस, ग्यारह दूना बाईस, और इसमें भी अवशेष हमारे पास में रिमाइंडर जो बच गया हमारे पास, जो शेषफल है वो कितना बच गया दो, यानी कि ये संख्या भी हमारे पास में नहीं आएगी। तीसरा ऑप्शन हमारे पास में था नौ। अब नौ रख के देखते हैं तो हमारे पास में देखिए सत्ताईस नौ चार। जब मैं डिवाइड करती हूँ इसमें ग्यारह से तो ये है ग्यारह दूना बाईस, बच गए पांच। ठीक है, ये हो गई यहाँ पे संख्या फिफ्टी नाइन। फिफ्टी नाइन में जब ग्यारह का डिवाइड करती हूँ तो कितनी बार जाता है, पांच बार, ग्यारह पंजे पचपन। यहाँ पे बच गए कितने, चार, और यहाँ पे भी कितना है, चार। ये हो गई संख्या हमारे पास में चौवालीस, ग्यारह चौके चौवालीस, यानी कि नौ रखने पर जो डिवाइड है ग्यारह से वो कंप्लीटली चला जाता है, यानी कि वो संख्या कौन सी हो गई मेरे पास में, नौ। ठीक है, ये तो एक बहुत आसान तरीका है, इसको हम जब करेंगे तो हमारे पास में आ गया। तो अब इसका जो राइट आंसर है वो राइट आंसर हमारे पास में क्या आ गया, नौ। देखिए इसका जो दूसरा तरीका वो है, दूसरा तरीका क्या है, सत्ताईस एन फोर संख्या किससे विभाज्य है, ग्यारह से विभाज्य है। इसके लिए हम क्या करेंगे, टू प्लस एन, इन अंकों का जो योग और इन अंकों का योग, यानी कि एक, एक अंक छोड़ करके जो योग है उन अंकों का योग और उनका जो अंतर निकालेंगे वो अंतर क्या होना चाहिए, ग्यारह से पूर्णतः विभाज्य, यानी कि जो रिमाइंडर जो उनका बचना चाहिए, जो उनका जो अंतर होगा वो कितना बचना चाहिए अपने पास में, यहाँ अंतर एक ना बच के क्या होगा, यहाँ अंतर क्या बचेगा अपने पास में, जीरो। ठीक है, तो जब हम इसको हल करेंगे आगे तो हल करने पे हमारे पास आएगा टू प्लस एन, ये कितना हो गया, सात प्लस चार किया हमने तो कितना हो गया ग्यारह, ग्यारह को जब मैं इधर लेकर जाऊंगी माइनस के ग्यारह को तो इधर आकर क्या हो जाएगा प्लस के ग्यारह। ये कितना हो गया टू प्लस एन, एन का मान जब मैं यहाँ से निकालूंगी तो दो उधर चले जाएंगे, हमारे पास में क्या आ गया ग्यारह माइनस दो किया तो आंसर आ गया हमारे पास में नौ। ठीक है, तो जिसका राइट आंसर है वो क्या है हमारे पास में नौ। अब देखिए अगला प्रश्न हमारे पास में वापस से त्रिभुज से है, त्रिभुज में हमारे पास है त्रिभुज एबीसी में भुजा बीसी को डी तक बढ़ाया गया। एक त्रिभुज दे रखा है हमारे को, इस भुजा बीसी को डी तक बढ़ाया गया है। एंगल ए सी डी बराबर एक सौ अड़तालीस डिग्री, एंगल ए सी डी, इस एंगल का जो मान है वो कितना है एक सौ अड़तालीस डिग्री है। ठीक है, और तथा एंगल बी बराबर है एंगल ए बटा तीन, ए का एक बटा तीन, यानी कि जो ये एंगल बी है वो ए का कितने एंगल के बराबर है, एक तिहाई के बराबर है। अब हमसे पूछा है कि एंगल ए का मान ज्ञात करो, किसका मान ज्ञात करो, एंगल ए का मान ज्ञात करो। तो देखो जब कोई त्रिभुज होता है और उस त्रिभुज की भुजा को जब बढ़ाया जाता है तो इस एंगल का जो मान है सम्मुख भुजा पे जो ये दो अंतःकोण बने हुए हैं इनके योग के किसके बराबर होता है, योग के क्या होता है, बराबर होता है। ये सम्मुख भुजा पे जो कोण बनेंगे अंतःकोण, इनके योग के बराबर बाह्य कोण का मान होता है। तो देखिए हमारे पास में एक एंगल दे रखा है, एंगल ए का मान है एंगल ए, ठीक है, एंगल बी का जो मान है वो क्या है एक बटा तीन एंगल ए। इनका जो योग है, इन दोनों जो अंतःकोणों का जो योग है वो बाह्य कोण, बाह्य कोण भुजा बढ़ाने पर जो बाह्य कोण है इनके सम्मुख, वो बाह्य कोण कौन सा है हमारे पास में, वो है एक सौ अड़तालीस डिग्री। इसके क्या होगा, बराबर होगा। ठीक है, तो जब इसको हल करेंगे हम, हमारे पास हल करने पे हमारे पास आएंगे four angle A divided by three equals to क्या आ गया एक सौ अड़तालीस डिग्री। ठीक है, तो एंगल ए का जो मान निकालेंगे हम, एंगल ए का मान होगा एक सौ अड़तालीस इंटू थ्री डिवाइडेड बाय फोर मल्टीप्लाई हो जाएगा। इसको जब हम हल करेंगे तो ये हो जाएंगे चार तिया बारह, ठीक है, ये हो गया चार सत्ते अट्ठाईस, इसका मान आ गया हमारे पास में एक सौ ग्यारह डिग्री, ठीक है। यानी कि एंगल ए का जो मान है हमारे पास में, उस एंगल ए का मान कितना आ गया हमारे पास में एक सौ ग्यारह डिग्री। और इसी प्रश्न में अगर आगे एंगल बी का मान पूछा जाता तो वो क्या हो जाता, एक सौ ग्यारह इंटू इसका कितना है एक तिहाई, ठीक है, तो इसका मान कितना हो जाएगा एक सौ ग्यारह डिग्री बटे तीन, ये एंगल बी का मान है, ठीक है। तो अब एक बार वापस देख लेते हैं, त्रिभुज के बाह्य कोण का मान जो होता है वो दो अंतः कोणों के योग के बराबर होता है। ये जो बाह्य कोण है इसके सामने जो अंतः कोण बन रहे हैं दो, इनके योग के क्या होगा, बराबर होगा। अतः एंगल ए मान लिया हमने एक्स, और एंगल ए सी डी जो है वो हमारे किसके बराबर है, एंगल ए और एंगल बी के बराबर है। तो जब एंगल बी का मान कितना है, एक तिहाई दे रखा है ए का, तो ये एक तिहाई का कितना हो जाएगा एक्स इंटू एक बटे तीन। जब इसका मान हमने इसमें रखा तो हमारे पास में ये आ गया एक सौ अड़तालीस बराबर एक्स प्लस वन बटा तीन इंटू एक्स, वन बटे थ्री इंटू एक्स। अब आगे जब इसको हल किया तो एक्स का मान कितना हो गया हमारे पास में निकल के आ गया है एक सौ अड़तालीस इंटू तीन बटे चार बराबर कितना आ गया एक सौ ग्यारह डिग्री। यानी कि इसका जो राइट आंसर है वो क्या है हमारे पास में एक सौ ग्यारह डिग्री। अब अगला प्रश्न है हमारे पास में टीचिंग मेथड से देखिए, तो देखिए टीचिंग मेथड के क्वेश्चंस को करने के लिए दोस्तों सबसे पहले हमें हर ऑप्शन को चेक करना होता है और हर ऑप्शन को चेक करने के बाद ही हम डिसीजन लेते हैं। और सब उससे भी पहले हमें प्रश्न में ये देखना है कि प्रश्न में आपसे पूछा क्या है। कभी पूछता है कि जैसे कि इस प्रश्न में देखिए हम कि निम्नलिखित में से कौन सी गणितीय प्रक्रिया नहीं है। आपसे प्रश्न में पूछा है कि कौन सी गणितीय प्रक्रिया नहीं है, वो आपसे निगेटिव आंसर चाह रहा है या पॉजिटिव आंसर चाह रहा है, ये आप पहले प्रश्न में ढंग से देखिए, उसके बाद ऑप्शंस पे चलिए। ऑप्शंस में चलेंगे, देखिए गणितीय प्रक्रिया नहीं है तो पहले एक एक ऑप्शन को चेक करते हैं। गणितीय प्रक्रिया में ऑप्शन डी से स्टार्ट करती हूं मैं। ऑप्शन डी में देखिए क्या है हमारे पास में, ऑप्शन डी में अनुमान लगाना। क्या गणितीय प्रक्रिया नहीं होती अनुमान लगाना? गणितीय गणित में जब भी हम एक प्रश्न को सॉल्व करते हैं तो हम अनुमान लगाते हैं या मानकर चलते हैं कि, कि माना इसकी वैल्यू ये है, तो यानी कि गणित की इसमें प्रक्रिया में ये तो शामिल है। जब से जबकि हमसे प्रश्न में क्या पूछा है, गणितीय प्रक्रिया नहीं है, ठीक है। ऑप्शन सी में ऑप्शन सी में साकार कल्पना करना, साकार कल्पना करना यानी कि प्रश्न का अनुमानित हल निकालना कि हाँ इस तरीके से ये प्रश्न हल हो सकता है, तो हम गणितीय प्रक्रिया में ये भी शामिल करते हैं, ठीक है। ऑप्शन बी में ऑप्शन बी में देखिए, ऑप्शन बी है हमारे पास में मापना। गणित में हम मापन पद्धति यूज करते हैं, मापते हैं हर चीज को, बिना मेजरमेंट के क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं। मेजरमेंट एक इंपॉर्टेंट पार्ट है गणितीय प्रक्रिया का, ठीक है। अब इसके बाद में लास्ट ऑप्शन हमारे पास ऑप्शन ए, कंठस्थ करना। तो क्या हम गणित के किसी प्रश्न को याद करते हैं या फिर समझते हैं उसको हल करते हैं? हम उसको समझते हैं और उसको हल करते हैं, ना कि हम उसको कंठस्थ करते हैं, उसको याद करते हैं। उस प्रश्न को याद नहीं किया जाता, ये गणितीय प्रक्रिया का भाग नहीं है। हमसे प्रश्न में यही पूछा था कि गणितीय प्रक्रिया नहीं है, तो इसका आंसर जो होगा राइट आंसर वो क्या हो जाएगा हमारा, कंठस्थ करना गणितीय प्रक्रिया में शामिल नहीं है। तो इसका जो राइट आंसर है वो हमारे पास में किसी गणितीय समस्या के समाधान को रट लेना या याद करना सही प्रक्रिया नहीं है। ठीक है, किसी गणितीय समस्या के समाधान को रट लेना या याद कर लेना सही प्रक्रिया नहीं है, बल्कि उसको समझ लेना सही प्रक्रिया मानी जाती है। उसको समझना और उसको हल करना क्या सही प्रक्रिया मानी जाती है। तो इसका जो राइट आंसर है वो क्या होगा हमारे पास में, कंठस्थ करना। अब इसके बाद में देखिए नेक्स्ट प्रश्न है हमारे पास में, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा एनसीएफ 2005 के अनुसार विद्यालय में गणित उन परिस्थितियों में पनपता है। विद्यालय में गणित किन परिस्थितियों में पनपेगा ये हमसे पूछा है। जबकि पहला ऑप्शन है हमारे पास में बच्चे सुनते हैं और अध्यापक सक्रियता से व्याख्या करता है। तो देखिए गणित को अगर अध्यापक केवल व्याख्या ही करेगा और बच्चे सिर्फ सुनेंगे तो बच्चे कभी गणित को समझ ही नहीं पाएंगे, कभी उसको हल नहीं कर पाएंगे, ना ही उसको कभी अपना पाएंगे। जबकि गणित को अपनाने के लिए उसको हल करना, उसको एक अपने व्यवहार में शामिल करना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो यानी कि इसका जो ऑप्शन ए है वो ऑप्शन ए कैसा हो गया, गलत हो गया। नेक्स्ट ऑप्शन हमारे पास में बच्चे एक साथ सूत्रों का अभ्यास करते हैं और उन पर परीक्षा में प्रदर्शन करने का दबाव होता है। देखिए सूत्रों का अभ्यास, गणित में प्रश्नों को हल करने के लिए सूत्रों का अभ्यास करना बहुत जरूरी है, ठीक है, और उन पर लेकिन परीक्षा में प्रदर्शन करने का दबाव, परीक्षा में प्रदर्शन करने का कोई दबाव नहीं होता कि जरूरी नहीं है कि सारे सूत्र सूत्रों को हम परीक्षा में लिखें या परीक्षा में प्रदर्शित करें, तो इस तरीके का दबाव होता है। तो यानी कि दबाव में हम किसी गणित को हल नहीं कर सकते, दबाव में हम गणित को नहीं कर सकते। तो यानी कि ये जो ऑप्शन है वो भी क्या हो गया हमारे पास में, गलत हो गया। तीसरा ऑप्शन है हमारे पास में गणित बच्चों के जीवन के अनुभवों का हिस्सा हो जाए। गणित बच्चों के जीवन के अनुभवों का हिस्सा किस तरीके से होगी? गणित बच्चों के जीवन के अनुभवों का हिस्सा इस तरीके से होगी जब वो बच्चा प्रश्न को बार बार हल करेगा, बार बार समझेगा, तभी जाकर के वो एक उसका अभ्यस्त होगा और तभी जाकर के वो उसके जीवन के अनुभवों का हिस्सा होगी और तभी वो उस, उसके जीवन में पनपेगी। यानी कि विद्यालय में गणित उन्हीं परिस्थितियों में पनपेगा जब एक टीचर उसको सिखा रहा है, लेकिन साथ में जो बच्चा वो भी उसको उसी लगन से, उसी मन से उन प्रश्नों को बार बार अभ्यास कर रहा है या बार बार हल कर रहा है, तब जाकर के वो उसके जीवन के अनुभवों का हिस्सा बनेगी, तभी वो जाकर के विद्यालय में जो गणित है वो उन परिस्थितियों में पनपेगी। तो यानी कि जो इसका ऑप्शन है वो ऑप्शन सी सही है। अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट डी वाले में क्या है, दैनिक अभ्यास से बच्चों को सभी संकल्पनाएं सीखने के लिए विवश किया जाए। बच्चों को विवश नहीं किया जा सकता है गणित सीखने के लिए। दैनिक अभ्यास से बच्चों को सभी संकल्पनाएं सीखने के लिए, सभी संकल्पनाएं सीखने के लिए विवश नहीं किया जा सकता है, क्योंकि बहुत सी चीजें हैं जो हम कई बार अभ्यास करने के बाद में भी नहीं सीख पाते हैं, उसके लिए काफी अभ्यास की जरूरत पड़ती है और हम किसी को विवश नहीं कर सकते हैं। अगर विवश करके कोई काम करवाया जाए तो वो कभी भी सफल नहीं होता। यानी कि ये ऑप्शन डी भी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो इसका जो राइट आंसर क्या है, सी, यानी कि बच्चों को क्या किया जाए, जीवन के अनुभवों का हिस्सा बनाया जाए गणित को, तभी जाकर के वो विद्यालय में पनपता है। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है वो हमारे पास में क्या होगा, एनसीएफ 2005 के अनुसार विद्यालय में गणित पनपने की परिस्थिति तब बनती है जब गणित बच्चों के जीवन के अनुभवों का क्या बन जाएगी, एक हिस्सा बन जाएगी। गणित क्या होगी, जीवन के अनुभवों का हिस्सा बन जाएगी। यानी इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन सी है। अब चलिए नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, गणित के कक्षा कक्ष में महत्व दिया जाता है समस्या समाधान की युक्तियों पर, समस्या को हल करने के जो तरीके हैं उन पर। पहला ऑप्शन है हमारे पास में। सेकंड ऑप्शन है गणितीय एल्गोरिथम, परिकलन प्रक्रिया और प्रणाली पर, ठीक है। और साथ में हमारे पास में ऑप्शन सी है गणितीय विषय पर, गणितीय विषय पर भी ध्यान दिया जाता है। ऑप्शन डी हमारे पास में दे रखा है कि गणितीय विषय, प्रक्रिया और तर्क पर, यानी कि जो इसका सही आंसर है वो हमारे पास में क्या होंगे, दो ऑप्शन हमारे पास में सही है, एक ऑप्शन हमारे पास ए और एक ऑप्शन हमारे पास में डी। गणितीय विषय पर भी ध्यान दिया जाता है, प्रक्रिया पर भी ध्यान दिया जाता है और तर्क पर भी ध्यान दिया जाता है। साथ ही साथ समस्या समाधान की युक्तियों पर भी हमारे पास महत्व दिया जाता है। इसलिए गणित कक्षा में महत्व दिया जाता है किस किस को, समस्या समाधान की युक्तियों पर और साथ ही गणितीय विषय और प्रक्रिया, यानी कि प्रश्न को हल करने की प्रक्रिया पर और तर्क पर, ठीक है। तो इसका जो हल होगा वो हल क्या होगा, गणित के कक्षा कक्ष में गणितीय विषय, प्रक्रिया, तर्क एवं समस्या समाधान की युक्तियों पर महत्व दिया जाता है। अब अगला प्रश्न हमारे पास में है, अध्यापक ने विद्यार्थियों को बट्टे पर आधारित निम्नलिखित समस्या हल करने के लिए दी। समस्या क्या थी, एक कमीज और स्वेटर के अंकित मूल्य दे रखे हमारे को क्रमशः दो सौ रुपए और तीन सौ रुपए, और कमीज और स्वेटर पर बट्टा कितने का है, बीस परसेंट तथा बारह परसेंट है। बिल तैयार करते समय गलती से दुकानदार ने इन वस्तुओं के बट्टे की अदला बदली कर दी, यानी कि जिसपे बीस परसेंट का बट्टा देना था उसको बारह परसेंट पे कर दिया और जिसपे बारह परसेंट का बट्टा देना था उसको कितने का कर दिया, बीस परसेंट पे, ठीक है। बिल मिलने पर हमीदा ने इस गलती को देखा, बिल मिलने पर हमीदा ने इस गलती को देखा और दुकानदार को उचित मूल्य दिया। उसने दुकान बिल देखा, दुकानदार ने गलत बिल बनाया, लेकिन फिर भी उसने दुकानदार को क्या किया, उचित मूल्य दिया, ठीक है। हमीदा ने दुकानदार को कितनी मुद्रा दी? इस प्रश्न से शिक्षक किन मूल्यों को प्रोत्साहित करने का प्रयास करता है? ये जो प्रश्न है, एक शिक्षक ने एक प्रश्न दिया तो हमसे पूछा है कि बताइए कि इस प्रश्न के माध्यम से शिक्षक किन मूल्यों को प्रोत्साहित करने का प्रयास करता है। तो बताइए क्या वो उस हमीदा की सहकारिता को बता रहा है या हमीदा के लिए, हमीदा की दुकानदार के प्रति सहानुभूति सहानुभूति या संवेदनशीलता या हमीदा की ईमानदारी को, कौन से मूल्य को बता रहा है? तो देखिए इसमें प्रश्न में कि दुकानदार ने गलत बिल जोड़ा लेकिन फिर भी हमीदा ने उसको उचित मूल्य दिया, यानी कि ये तो उसकी क्या, क्या बताएगा, ईमानदारी बताएगा। तो यानी ये प्रश्न हमीदा की ईमानदारी के बारे में बता रहा है। तो इसका जो सही आंसर है वो हमारे पास में क्या हो जाएगा, जब वास्तविक बट्टे पर कमीज का मूल्य कितना है दो सौ का अस्सी प्रतिशत इतना एक सौ साठ रुपए, वास्तविक बट्टे पर स्वेटर का मूल्य कितना था तीन सौ का अट्ठासी प्रतिशत कितना हो गया दो सौ चौवन रुपए, तो कुल कितने हो गए चार सौ चौदह। बट्टे की जब अदला बदली से कमीज का मूल्य कितना हो गया हमारे पास में दो सौ का अट्ठासी प्रतिशत, ये कितना हो गया एक सौ छिहत्तर। लेकिन हमीदा ने ईमानदारी पूर्वक बिल के हिसाब से उसे मुद्रा दी, हमीदा ने ईमानदारी पूर्वक बिल के हिसाब से मुद्रा दी, यानी कि शिक्षक इस प्रश्न के माध्यम से ईमानदारी जो हमीदा का जो मूल्य है उसको बताना चाह रहे हैं।
अब देखिए नेक्स्ट प्रश्न है, हमसे स्टेटमेंट दिया हुआ है और पूछा है कि स्टेटमेंट किसका है। प्रश्न है हमारे पास में, गणित वह भाषा है जिसमें जिससे परमेश्वर ने संपूर्ण जगत या ब्रह्मांड को लिख दिया है, यह कथन किसका है? तो देखिए इसका जो राइट आंसर है हमारे पास में गैलीलियो। इन सभी ने एक, एक अपने स्टेटमेंट दिए हैं, लेकिन ये स्टेटमेंट किसका है? गैलीलियो का स्टेटमेंट है, ठीक है। इसके बाद जो अगला प्रश्न है हमारे पास में, जो विद्यार्थी ज्यामिति नहीं समझ सकते वे इस विद्यालय में नहीं आ सकते। जो विद्यार्थी ज्यामिति नहीं समझ सकते वो इस विद्यालय में नहीं आ सकते। तो देखिए ये कथन किसका है? अरस्तु तो जीव विज्ञान के जनक है, ठीक है, और मैथ्स के कौन है हमारे पास में? एक प्लूटो। तो यानी कि इसका जो राइट आंसर है और ये स्टेटमेंट दिया हुआ है प्लूटो का, इसका राइट आंसर हो गया हमारे पास में प्लूटो। अब देखिए नेक्स्ट प्रश्न है हमारे पास में, गणित के समझने की प्रकृति होनी चाहिए। गणित को समझने की प्रकृति कैसी होनी चाहिए? क्या कठिन होनी चाहिए या सरल होनी चाहिए या तार्किक होनी चाहिए या सजावटी होनी चाहिए? तो देखिए कठिन होगी तो गणित को वैसे ही कठिन विषय समझते हैं सभी, तो गणित अगर समझने की प्रकृति भी कठिन होगी तो गणित को हम कभी समझ ही नहीं पाएंगे, और अगर सरल होगी तो भी हमारे लिए मुश्किल है। लेकिन अगर सजावटी का मतलब हो गया कि दिखावा जो हम करते हैं, दिखावटीपन जो है वो कि हाँ हमें आ रही है समझ में जबकि नहीं आता है, कुछ इस तरीके का। तो गणित के समझने की प्रकृति क्या होनी चाहिए? तार्किक। तार्किक से मतलब कि हमारे को पूछना आना चाहिए कि एक चीज कैसे हुई, क्यों हुई, इसके आगे क्या होगा, इससे पहले क्या हुआ, इस प्रश्न को कैसे शुरू किया, कैसे करना है। तो यानी कि ये सब प्रकृति कैसे होनी चाहिए? तार्किक। जितने प्रश्न पूछे जाएंगे उतने ही हम गणित को अच्छे तरीके से समझ पाएंगे। तो यानी कि गणित को समझने की प्रकृति कैसी होनी चाहिए? तार्किक होनी चाहिए। तो इसका राइट आंसर क्या हो गया हमारे पास में? तार्किक। अब अगला प्रश्न है, गणित शिक्षण के लिए सबसे प्रभावी सहायक सामग्री क्या है? तो देखो गणित शिक्षण के लिए अगर हम सिर्फ सुन के गणित को हल करेंगे तो वो हमसे हल नहीं होगी। अगर चौक और एवं बातचीत से गणित को हल करेंगे तो वो हल नहीं होगी। लेकिन एक सबसे प्रभावी सहायक सामग्री, जब तक वो सामने देखेंगे हम, जब हमारे पास में एक प्रश्न है, वो प्रश्न का हल अगर हमारे पास में सामने है तो उस हल को हम देख करके उसको प्रश्न को समझ सकते हैं। तो यानी कि जो प्रभावी सहायक सामग्री है वो हमारे पास में क्या हो जाएगी? दृश्य हो जाएगी। तो इसका जो राइट आंसर है वो हमारे पास में क्या हो जाएगा? दृश्य सहायक सामग्री की सहायता से गणित को प्रभावी ढंग से समझा जा सकता है। अगर प्रश्न का हल हमारे पास में है तो हम उसको अच्छे से समझ सकते हैं। तो इसका राइट आंसर हो गया दृश्य। अब देखिए गणित शिक्षण में शिक्षक को निम्नलिखित बात पर ध्यान नहीं देना चाहिए, ध्यान नहीं देना चाहिए। तो देखिए निगेटिव आंसर पूछा है हमसे, तो पहला ऑप्शन हमारे पास में क्या है? व्यवहारिक जीवन से विषय का संबंध हो। अगर हम इस विषय इस पर ध्यान नहीं देंगे, सब्जेक्ट हमारा जीवन से विषय का व्यवहारिक जीवन से संबंध नहीं होगा, तो हम उस सब्जेक्ट को कभी समझ ही नहीं पाएंगे। तो यानी कि हमें इस पे तो ध्यान देना चाहिए ही चाहिए, ठीक है।
अगर हम दूसरा ऑप्शन है हमारे पास में मानसिक शक्तियों का विकास हो। अगर हमारे पास में हमारे विषय से, जिस विषय को हम पढ़ते हैं या कोई भी विषय हो या गणित जो हमारा विषय हो, अगर हमारे उससे मानसिक शक्तियों का विकास हो, इस विषय, इस पर तो हमें ध्यान देना ही चाहिए, ठीक है। तो यानी कि और हमसे पूछा क्या नहीं देना चाहिए, यानी तो ये भी इसका क्या होगा, आंसर नहीं होगा, ठीक है। अब तीसरा जो ऑप्शन है वो हमारे पास में क्या है, जातीय प्रतिष्ठा का उपाय हो। अगर हम विषय पढ़ते या पढ़ाते समय जातीय प्रतिष्ठा का उपाय हो, इस पे ध्यान दें कि मेरी क्लास में जाति, जातिवाद या जाति से रिलेटेड हम ऐसा प्रतिष्ठा से रिलेटेड ऐसा कुछ सोचकर पढ़ाएं कि नहीं मैं केवल इन्हीं को पढ़ाऊंगा, इस जाति के बच्चों को पढ़ाऊंगा, इस जाति के बच्चों को नहीं पढ़ाऊंगा, ये इस बारे में सोचूं तो मैं शायद कभी विषय नहीं पढ़ा पाऊंगी। तो देखिए जातीय प्रतिष्ठा का उपाय हो, मुझे इस बारे में नहीं सोचना है पढ़ाते टाइम पर। तो यानी कि गणितीय शिक्षण में मुझे किस बारे में नहीं ध्यान देना चाहिए, जाति प्रतिष्ठा का उपाय हो। और चौथा अपने पास में यानी कि जो इसका राइट आंसर होगा वो क्या होगा, जाति प्रतिष्ठा का उपाय ना हो, उपाय हो। अब इस, इसके बाद में ऑप्शन डी है हमारे पास में, आनंद की प्राप्ति न हो। मुझे इस बारे में भी ध्यान देना चाहिए या नहीं देना चाहिए कि आनंद की प्राप्ति ना हो। अगर मेरे को सब्जेक्ट पढ़ाते टाइम पे इंटरेस्ट नहीं होगा या आनंद नहीं आएगा तो मैं शायद अच्छे से नहीं पढ़ा पाऊंगी, ठीक है। तो मुझे एक इंटरेस्ट और एक आनंद आना चाहिए पढ़ाते टाइम पे और पढ़ते टाइम पे उस सब्जेक्ट को, तभी जाकर के मैं उस सब्जेक्ट को बहुत अच्छे से समझ सकती हूँ, बहुत अच्छे से समझा सकती हूँ। तो यानी कि इसका जो राइट आंसर है कि मुझे ध्यान नहीं देना चाहिए, वो आंसर है मेरा क्या, जातीय प्रतिष्ठा का उपाय हो, ठीक है। अब अगला इसका जो राइट आंसर हो गया हमारे पास में, जातीय प्रतिष्ठा का उपाय हो। अब नेक्स्ट प्रश्न है हमारे पास में, शिक्षण प्रक्रिया के दौरान उद्देश्यों को व्यवहारिक शब्दावली में लिखते समय किस शब्द का प्रयोग नहीं करना चाहिए। तो देखिए पहला ऑप्शन है उद्देश्यों में, उद्देश्य में अगर हम परिभाषित नहीं करेंगे विषय को कि विषय क्या है हमारा, तो मेरे ख्याल से विषय में जब भी उद्देश्य होगा तो उद्देश्य को हम सबसे पहले परिभाषित करना बहुत जरूरी है, ठीक है। ऑप्शन सी हमारे पास में पुनरावर्ती। अगर हमारे पास में शिक्षण प्रक्रिया में कोई प्रश्न हमें नहीं समझ आता तो हम उसको बार बार समझाते हैं, पुनरावृत्ति करते हैं, तो यानी कि ये भी बहुत जरूरी है, ठीक है। तो इसका तो हमें प्रयोग करना जरूरी है। तीसरा है ऑप्शन डी है हमारे पास में अंतर स्पष्ट करना। अगर हम प्रश्नों में अंतर नहीं बता पाएंगे कि देखिए इस चीज को यहाँ यूज करने से क्या आंसर निकलता और इसको इस चीज को यहाँ यूज करने से क्या आंसर निकलता, अगर हम अंतर नहीं बता पाए तो हम उसको हल नहीं कर पाएंगे, उसकी क्वालिटी नहीं बता पाएंगे। तो यानी कि शिक्षण प्रक्रिया में जब भी हम उद्देश्यों को बताएंगे व्यवहारिक शब्दावली में, तो हम तीन चीजों का हमें तो उपयोग करना ही पड़ेगा। वो पहला क्या है, पहला है परिभाषित करना, दूसरा है पुनरावृत्ति और तीसरा है अंतर स्पष्ट करना। लेकिन चौथा जो ऑप्शन है हमारे पास में वो ऑप्शन है कि आनंद प्राप्त करना। क्या हम इसको उपयोग करेंगे? हम इसको बिल्कुल उपयोग नहीं कर सकते हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वो हमारे पास में राइट आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन बी, ठीक है। अब हमारे पास में नेक्स्ट प्रश्न है, गणित शिक्षण में वस्तुनिष्ठ परीक्षणों की विशेषता है। गणित शिक्षण में वस्तुनिष्ठ जो वस्तुनिष्ठ यानी कि जो ऑब्जेक्टिव यानी कि ऑप्शन वाले जो आंसर्स हमारे को दिए हुए होते हैं, उन परीक्षणों की विशेषता क्या होती है कि वैधता, वैध होते हैं सारे आंसर किसी न किसी के, और वस्तुनिष्ठता, उनकी जो वस्तुनिष्ठता होती है कि वो किसी न सब्जेक्ट से रिलेटेड है। हमारे पास में विश्वसनीयता, एक उनके विश्वास से, तो यानी कि तीनों ही चीजें उसमें होती है, तीनों ही उसकी विशेषताएं। तो इसका जो राइट आंसर है होगा वो क्या हो जाएगा, ये सभी, ये सभी होंगी। अब देखिए नेक्स्ट प्रश्न है हमारे पास में, गणित शिक्षण में ज्ञात से अज्ञात की ओर चलते हैं। गणित शिक्षण में ज्ञात से अज्ञात की ओर चलते हैं, कौन सी विधि से चलते हैं? तो देखिए पहले हमारे पास में प्रोजेक्ट विधि है। प्रोजेक्ट विधि में हमें प्रोजेक्ट दे दिया जाता है कि हम, हमें इसके बारे में एक रिसर्च करके लिखना है कि प्रोजेक्ट दे दिया या इसके Analysis करके हमें उसके बारे में लिखना है। ऑप्शन डी है हमारे पास में विश्लेषण। विश्लेषण विधि में हमारे को दिया हुआ है, किसी और का काम किया हुआ है या हमारा ही काम किया हुआ है, अब हमें उस, उसका क्या करना है, विश्लेषण करना है, ठीक है। ऑप्शन सी है हुरिस्टिक विधि। हुरिस्टिक विधि में हमें खोज करनी होती है कि इस प्रश्न का एक थ्योरम है या एक, एक प्रश्न है जिसका हल हमें करना है, तो उस एक रिसर्च जो होती है, खोज जो होती है वो किसमें आती है, हुरिस्टिक विधि में। ऑप्शन ए है हमारे पास में आगमन विधि। आगमन विधि में क्या होता है, आगमन विधि में हम एक उदाहरण से नियमों को एक्सप्लेन करते हैं। पहले एक उदाहरण समझाते हैं और फिर उसके बाद में नियमों को एक्सप्लेन करते हैं। तो यानी कि ज्ञात से अज्ञात की ओर, ज्ञात का मतलब क्या हो गया, उदाहरण, और उदाहरण से हम किसको समझा रहे हैं, अज्ञात, यानी कि क्या अज्ञात है हमारे लिए, नियम। तो इसके लिए जो हमारा जो राइट आंसर होगा वो कौन सा आंसर होगा, ज्ञात से अज्ञात की ओर हम कौन सी विधि में चलते हैं, हम चलते हैं आगमन विधि में। तो इसका जो राइट आंसर है वो हमारे पास में राइट आंसर क्या आता है, आगमन विधि। ठीक है दोस्तों, इसी के साथ हमने आज REET लेवल 1 में आने वाले 30 प्रश्नों पर चर्चा करी। आगे हम REET लेवल 2 के लिए फिर से आने वाले प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। ठीक है, धन्यवाद।